Hello everyone, welcome to iaspcssimplified and in this video हम लोग World Geography वाले पार्ट को शुरू करने वाले हैं। जो सोर्स होगा वो ऑलरेडी Ghatnachakra ही हम लोगों ने ऑलरेडी प्लान कर रखा था इसको। Ghatnachakra वाले पार्ट में आज हम लोग World Geography वाले पोर्शन को देखने वाले हैं। World Geography की पार्ट आपको पूरा देखने को मिलेगा यहाँ पे विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन। तो स्टार्ट करते हैं without any delay, without any obstacles. तो पहला चैप्टर जो है वो है आपको the universe. इसमें हम लोग जनरल कंसेप्ट को समझेंगे। बेसिकली हम लोग डायरेक्ट करेंगे क्वेश्चन से स्टार्ट, क्वेश्चन के थ्रू हम लोग रिवर्स इंजीनियरिंग पे जाएंगे। पहला क्वेश्चन कह रहा है the big bang theory किस चीज़ से रिलेटेड है। बेसिकली बिग बैंग थ्योरी जो है वो आपको ओरिजिन ऑफ universe से रिलेटेड है, ये आपको पता होगा। अगर हम लोग बिग बैंग थ्योरी की बात करें तो ये आपको ओरिजिन ऑफ universe से रिलेटेड है, मिल्की वे और सोलर सिस्टम से रिलेटेड है। ये जो थ्योरी था वो प्रोपाउंड किसके द्वारा किया गया था ये आपको याद होना चाहिए, जॉर्ज लेमेट्रे। जॉर्ज लेमेट्रे ने प्रपोज किया था, ठीक है। बाद में इन 1967 रॉबर्ट वैगनर ने एक्सप्लेन किया था इस थ्योरी को। अब इस थ्योरी के अकॉर्डिंग बात करते हैं, जो पूरा का पूरा universe है वो कॉन्सेंट्रेटेड है एक हॉट एंड डेंस पॉइंट पे, कुछ 13.7 से लेकर 13.8 बिलियन ईयर्स पहले की बात कर रहे हैं। और जब ये कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा हुआ तो एक सडन एक्सप्लोजन होता है, सडन एक्सप्लोजन जिसके कारण इसको बिग बैंग नेम भी किया गया है, ठीक है। तो बिग बैंग थ्योरी था वो रिलेटेड है आपको ओरिजिन ऑफ universe से। क्लियर है। Next move to next question. The big bang theory explain the origin of it's simple its universe. Third question कह रहा है the Milky Way is classified as spiral galaxy, elliptical galaxy, irregular galaxy and round galaxy. It's simple, it's a spiral galaxy, ठीक है ना, स्पाइरल गैलेक्सी है। अकॉर्डिंग टू the theory, जो थ्योरी दिया गया था जॉर्ज लेमेट्रे के द्वारा 13.8 बिलियन ईयर को, जो टोटल कॉस्मिक सब्सटेंस है ना वो एक बहुत ही डेंस मास फॉर्म में है जो कि स्प्रेड है बहुत सारे नंबर ऑफ गैलेक्सीज में। एक इन्फानाइट ग्रुप स्वर्लिंग गैलेक्सीज आपस में आती है, इन्फानाइटली मिक्स होती है, वो विजिबल होती है बेसिकली universe में। एवरी जो भी गैलेक्सीज होते हैं वो एस्टिमेट किया गया है कि लगभग 100 बिलियन स्टार से मिलकर बनी होती है। गैलेक्सी की बात करें जो हमारे सोलर सिस्टम में सिचुएटेड है उसको हम लोग मिल्की वे गैलेक्सी कहते हैं। वो ऐसी गैलेक्सी जो हमारे सोलर सिस्टम में सिचुएटेड है उसको मिल्की वे गैलेक्सी कहते हैं। बहुत सारे वेरियस शेप्स होते हैं गैलेक्सी के, जैसे कि एलिप्टिकल हो जाएगा, स्पाइरल हो जाएगा, इरेगुलर हो जाएगा। स्पाइजर स्पेस टेलीस्कोप जो 2005 में प्रोड्यूस किया था क्लियर प्रूफ कि जो भी प्री कंसेप्शन थे shape of the Milky Way galaxy, और इन्होंने ये बताया था कि shape of our Milky Way galaxy जो है ना वो बैड स्पाइरल है। क्लियर है। किसने किया था तो ये टेलीस्कोप की नाम याद रखिएगा, Spitzer space telescope. Time taken by the sun to revolve around the centre of the our galaxies, तो ये कितना लेता है, ये 25 करोड़ ईयर लेता है। सन जो है वो स्टार है हमारे गैलेक्सी का, one of the star of the galaxy, that is Milky Way galaxy.
जो भी स्टार है हमारे गैलेक्सी का वो रिवॉल्व करता है around the galactic centre and the time taken by the star in revolving around the centre depends upon the distance between the galactic centre and the star. ठीक है, जो मिल्की वे गैलेक्सी का रेड सेंटर होगा उसके अकॉर्डिंग वो स्टार की गैलेक्टिक पॉइंट को मेंशन करेगा। सन जो होता है वो रिलेटिवली फार है हम उस सेंटर से, तो ज़्यादा समय लेता है रिवॉल्व अराउंड करने का। Sun is at a 7.94 kpc, इसी को आप 24 या 25,000 लाइट ईयर समझ लीजिए, लाइट ईयर डिस्टेंस को मेजर करता है। ठीक है, तो इसको ध्यान रखना है। और अगर हम लोग बात करें जो टाइम पीरियड ये ले रहा है पूरा ट्रैवल करने में, उसी पीरियड को हम लोग कॉस्मिक ईयर कहते हैं या गैलेक्टिक ईयर कहते हैं। स्टार के कलर, जो कलर होती है वो आपको क्या इंडिकेट करता है, वो टेम्परेचर इंडिकेट करता है। Colour of the star indicates its temperature. Temperature of stars of different colours different different type का होता है। अगर स्टार ब्लू दिख रहा है तो उसकी टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होगी, बस आपको यही याद रखना है। 50,000 केल्विन से लेकर 28,000 केल्विन तक होती है। फिर ब्लू वाइट होती है, फिर वाइट होती है, येलो होती है, वाइट येलो होती है, येलो होती है, ऑरेंज होती है, रेड होती है। ठीक है, तो ये आपको सीक्वेंस याद रखने की जरूरत नहीं है, बस याद रख लीजिए टॉप मोस्ट में। और जो वेरिएशन होते हैं कलर के वो सिर्फ और सिर्फ थर्मो हीट और थर्मो लाइट की वजह से होती है। ठीक है, मतलब आप समझ लो कि टेम्परेचर रेंज जो होती है वो कलर्स को डिनोट करती है। Let's move to the next question. कह रहा है the limit beyond which star suffers internal collapse. अब देखिए क्या होता है स्टार्स में। स्टार्स हुआ, उसकी वेट बढ़ते चली गई, वेट बढ़ते चली गई, वेट बढ़ते चली गई। एक वेट होता है 1.44 ऑफ इट्स ओरिजिनल वेट, उसमें क्या होता है स्टार खुद में कॉलेप्स करने लगती है। ठीक है, तो ये फिनोमेना को कहते हैं हम लोग। बेसिकली यहाँ पे ब्लैक होल का फॉर्मेशन होता है जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर हम लोग वैसे लिमिट की बात करें जहाँ पे इंटरनल कॉलेप्स होता है, वो कौन सी लिमिट होती है, वो होती है हमारे चंद्रशेखर लिमिट। ठीक है, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर की बात कर ले, वो इंडियन एस्ट्रोफिजिसिस्ट थे जिन्होंने डिस्क्राइब किया था चंद्रशेखर लिमिट को। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया था, चंद्रशेखर लिमिट को डिस्क्राइब किया था। ये जो लिमिट है उन्होंने बताया था कि अगर कभी भी कोई वाइट ड्वार्फ स्टार होगा वो अपने मैक्सिमम लिमिट को अचीव कर ले या फिर वो अपने अप्रॉक्सीमेट लिमिट का 1.44 हो जाए, तो वो क्या होता है, खुद में ही अल्टीमेटली कॉलेप्स कर जाता है। ठीक है, इनटू ए न्यूट्रॉन स्टार और अ ब्लैक होल। और इसके कारण ही ब्लैक होल की क्रिएशन होती है। ब्लैक होल की बात कर लें तो ब्लैक होल एक ऐसा इंटेंस ग्रेविटेशनल पुल का एरिया होता है जो कि आपको बिल्कुल विजिबल नहीं होता है। ठीक है, इसी चीज़ के लिए 1983 में चंद्रशेखर जी को अवार्ड किया गया था Nobel prize in physics में एवोल्यूशन ऑफ स्टार वाले टॉपिक पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which is a celestial phenomena occurring due to the stars. तो ओजोन होल नहीं होता है, रेनबो नहीं होता है, कॉमेट नहीं होता है, black hole is the phenomena. Next question, a black hole is the astronomical entity that can not be seen by a telescope. Absolutely correct. Second कह रहा है the gravitational field on a black hole is so strong that it does not allow even light to escape. Yes, gravitational field इतना ज़्यादा स्ट्रांग होता है कि लाइट भी उससे एस्केप नहीं कर सकता है। तो assertion and reason both correct, reason is explaining why assertion is correct, so answer A will be the correct answer. ठीक है, सीधी सी बात है, देखिए आप ना ब्लैक होल को ऑब्जर्व नहीं कर सकते हो डायरेक्टली किसी भी टेलीस्कोप की मदद से। जो इंटेंस ग्रेविटेशनल फील्ड होता है ना ब्लैक होल का, वो बहुत ही हाई डेंसिटी का होता है, उसकी डेंसिटी काफ़ी हाई होती है, ठीक है। और ये क्या करता है, किसी भी रेडिएशन को अलाउ नहीं करता है कि आप मेरे से पेनिट्रेट करो। अगर हम लोग लाइट रेज की भी बात करें तो वो भी स्किप नहीं कर सकता है इससे। ब्लैक होल की प्रेजेंस यह सर्टेन करती है behaviour of stars, gases and masses near it and help the to space telescope, ठीक है। Let's move to the next question. कह रहा है black hole is a body in space which does not allow any type of radiation to come out. एक ब्लैक होल जो होता है वो एक बॉडी होता है स्पेस में जो कि किसी भी टाइप ऑफ रेडिएशन को अलाउ नहीं करता है कि आप इससे मेरे से पास हो जाओ। यह क्यों हो पाता है? क्योंकि उसकी डेंसिटी काफ़ी हाई होती है। Black hole was first made known by, या एस चंद्रशेखर जी के द्वारा बताया गया था। Subrahmanyan Chandrasekhar was a great scientist and Nobel Prize winner who gave details on black hole theory, ठीक है ना। He is known for his Chandrasekhar limit, पता ही है चंद्रशेखर लिमिट के बारे में बताया था, जिन्होंने बताया था कि एक मैक्सिमम मास होगा जो कि सपोर्ट किया जाएगा ग्रेविटी के द्वारा बाय प्रेशर, जो कि इलेक्ट्रॉन्स एंड एटॉमिक न्यूक्लियाई बनाएगी। यह जो लिमिट होगी उसकी वैल्यू होगी 1.44 times mass of the solar mass, 1.44 times the mass of the solar mass. बाद में इसी को चंद्रशेखर जी के द्वारा डिराइव किया गया था 1930s में। Information about black hole was first provided by, किनके द्वारा दिया गया था? तो चंद्रशेखर जी के द्वारा दिया गया था। तो बार बार एक चीज़ को, the black hole theory was propounded by, propound किनके द्वारा किया गया था? तो एस चंद्रशेखर जी के द्वारा प्रोपाउंड किया गया था। कह रहा है the term events horizon, event horizon, singularity, string theory and standard model, ये जो आपको न्यूज़ में दिखता है वो किस चीज़ से रिलेटेड है? ये आपको स्पेस से रिलेटेड है, ये तो पता ही है, ठीक है। तो बेसिकली ये आपको observation and understanding of the universe से रिलेटेड है। अब देखिए इवेंट हॉरिजन क्या होता है। बेसिकली ये एक बाउंड्री होता है जो डिफाइन किया जाता है area surrounding black hole in space. जैसे ये ब्लैक होल हो गया, ठीक है, ये कंप्लीट ब्लैक होल हो गया, ठीक है। इसके अब देखो ये ब्लैक होल है, ये दिखता कैसे है? जब इसमें से लाइट पास नहीं करती है, जब इसमें से इसकी डेंसिटी काफ़ी हाई होती है, तो फिर ये दिखता कैसे है? ये दिखता कैसे है पता है? इसके जो आसपास की जो लाइट होती है ना, इसके जो आसपास की जो लाइट होती है उससे ये दिखती है, ये ब्लैक होल है। एक्चुअल में ये दिखती नहीं है, लेकिन उसके जो आसपास, जैसे ये काफ़ी डेंसर हो गया और उसके पास वाला रेयरर है, तो ऑब्वियस है ये दिखेगा, ये दिखेगा, रेड वाला पोर्शन दिखेगा, ब्लैक वाला नहीं दिखेगा, तो ये ब्लैक वाला विजिबल हो जाएगा बाहर से, समझ रहे हो? तो इसी को इवेंट हॉरिजन कहते हैं। सिंगुलैरिटी की बात करें, वो एक प्लेस होता है स्पेस टाइम में जहाँ पे ग्रेविटेशनल एनर्जी जो होता है सेलेस्टियल बॉडी का वो इन्फिनाइट हो जाता है। याद रखिएगा, सिंगुलैरिटी एक ऐसा प्लेस होता है स्पेस टाइम में जहाँ पे ग्रेविटेशनल एरिया जो होता है सेलेस्टियल बॉडी का वो इन्फिनाइट हो जाता है। स्ट्रिंग थ्योरी की बात करें, स्ट्रिंग थ्योरी का कहने का यह मतलब होता है कि कभी भी हम लोग पॉइंट की बात नहीं करेंगे, जब भी बात करेंगे स्ट्रिंग्स की बात करेंगे। मतलब कहने का ये हुआ, स्ट्रिंग थ्योरी जो होता है कि ऑल जितने भी मैटर्स होते हैं यूनिवर्स में वो कंपोज किए जाते हैं टाइनी वन डायमेंशनल स्ट्रिंग्स के। टाइनी वन डायमेंशनल स्ट्रिंग कहने का मतलब क्या होगा, वैसा स्ट्रिंग जिसकी सिर्फ लेंथ होती है, विड्थ नहीं होगी, हाइट नहीं होगा, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ लेंथ होगा, ठीक है।
चलिए अब स्टैंडर्ड मॉडल की बात कर लेते हैं। Standard model of particle physics is the theory describing 3 of the 4 known fundamental forces. चार जो फोर्सेस होते हैं, 4 नोन फंडामेंटल फोर्सेस, उसमें से बताती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक को, weak and strong in the universe as well as classifying all the elementary particle, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सुपरनोवा क्या होता है। सुपरनोवा कुछ नहीं है, एक ऐसा स्टार जो मर रहा है, ठीक है, डाइंग स्टार कहते हैं। सुपरनोवा एक लार्ज एक्सप्लोजन होता है जो कि किसी भी स्टार के एंड लाइफ साइकिल पे होता है। सुपरनोवा जब भी होगा there is a change in the core of centre of the star, जिसको आप लोग टूटता हुआ तारा जो विश मांगते हैं, ठीक है। A change can occur in two different ways with both resulting in supernova. The first type of supernova कब हुआ था? इन बाइनरी स्टार सिस्टम, और दो स्टार की बात कर लें तो सेम पॉइंट पे ये होगा। The second type of supernova occur at the end of the single star life time. मतलब दो टाइप का होता है सुपरनोवा। पहला टाइप जो होता है सुपरनोवा का वो बाइनरी स्टार सिस्टम में होता है, जबकि दूसरे की बात कर ले तो वो आपको उसके लाइफ साइकिल के एंड पे होता है। अब कह रहा है how many constellation are there in space, तो ये आपको 88 है। Which one of the following is not astronomical object, इसमें से कौन एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट नहीं है? Pulsar is astronomical object, black hole is astronomical object, quasar is astronomical object, brittle star is not astronomical object, ठीक है। सुपरनोवा आप कह सकते थे, लेकिन ब्रिटल स्टार एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट नहीं है। ब्रिटल स्टार की बात करें तो एकाइनोडर्म्स है, ये एक क्लास है ओफिडोरिडिया का, जो कि क्लोजली रिलेटेड है स्टारफिश से, याद रखिएगा स्टारफिश से रिलेटेड है। They are aquatic creatures and crawl on the sea surface, ये एक्वेटिक क्रिएचर है, ये भी ध्यान रखिएगा आपको ब्रिटल स्टार, ठीक है। जबकि पल्सर की बात कर ले, या एक सेलेस्टियल बॉडी है जो इमिट करता है regular pulses of radio wave. Pulsar क्या करता है? इमिट करता है radio pulses of radio wave, ठीक है। रेडियो वेव की जो वेवलेंथ होती है काफ़ी ज़्यादा होती है, इसीलिए इसको हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कम्युनिकेशन में यूज़ करते हैं, ठीक, क्लियर है। <clears throat> ब्लैक होल की बात कर ले, ये कॉस्मिक बॉडी होती है, एक्सट्रीमली इंटेंस ग्रेविटी आपको शो करती है, इवन लाइट भी से एस्केप नहीं होता, ये तो हम लोग जान चुके हैं। Which one of the following is not found in space, में से कौन ऐसा है जो स्पेस में फाउंड नहीं होता है? पल्सर ब्लैक होल क्वाजर होता है, ब्रिटल स्टार नहीं होता है। पहले ये सेम क्वेश्चन पूछा गया आपको IAS prelims 1993 में, उसके बाद ये क्वेश्चन पूछा गया 1996 में यूपीपीसीएस में। कह रहा है group of star arranged in particular shape is called. अब आपको पता होगा पर्टिकुलर शेप में अगर कोई भी ग्रुप ऑफ स्टार अगर अरेंज्ड है तो उसको हम लोग कहते हैं कॉन्स्टलेशन, ठीक है। कॉन्स्टलेशन क्या है? एक ग्रुप ऑफ स्टार है जो कि रिकग्नाइजेबल पैटर्न में आपको अरेंज्ड है। ट्रेडिशनली इनका नेम दिया जाता है और इसको मिथोलॉजिकल फिगर से भी आइडेंटिफाई किया जाता है, ठीक है। हबल स्पेस टेलीस्कोप ने कैप्चर किया है for the first time detailed image of the surface of the distance star. वो स्टार कौन सा है? तो आपको बेटेलग्यूज है, ठीक है। बेटेलग्यूज एक सेकंड ब्राइटेस्ट स्टार है इन कॉन्स्टलेशन। ओरियन एक कॉन्स्टलेशन है, हम लोग जिस कॉन्स्टलेशन में है वो मिल्की वे गैलेक्सी, हम लोग जिस गैलेक्सी में मिल्की वे है, ओरियन एक कॉन्स्टलेशन है, वहाँ पे एक स्टार है बेटेलग्यूज, उसको सबसे पहले हबल स्पेस टेलीस्कोप के द्वारा कैप्चर किया गया है, ठीक है। इसकी जो डिस्टेंस है वो 6650 लाइट ईयर डिस्टेंस पे है अर्थ से। या पहले इसको देखा गया था सर जॉन हर्शल के द्वारा 1936, लेकिन इन 1995 में क्या हुआ, हबल स्पेस टेलीस्कोप ने इसको कैप्चर किया था। या it was the second star after sun whose image has been captured. तो आप इसको ध्यान रख सकते हो इस तरीके से।
Not so important वैसे। Consider the following statement, a person in spacecraft situated in the mid of the earth and the sun will see that. अब देखिए ये सन हो गया, ये अर्थ हो गया, इसके बीच में कोई स्पेसक्राफ्ट में आदमी है, मतलब एस्ट्रोनॉट है, ठीक है। कह रहा है उसको क्या दिखेगा? पहली बात तो अर्थ की लाइट नहीं दिखेगा, एटमॉस्फेयर के बाहर है, एटमॉस्फेयर के बाहर है तो अर्थ उसको ब्लैक ब्लैक पिच ब्लैक दिखेगा। साथ में जब उसको एटमॉस्फेयर के बाहर है, एटमॉस्फेयर नहीं तो स्टार भी ब्लिंक नहीं करेंगे, स्टार भी ब्लिंक नहीं करेगा, ठीक है। तो there will be no blinking star, there will be no blue colour earth, सीधी सी बात है। तो स्काई ब्लैक दिखेगा, star do not twinkle, the temperature outside the spacecraft is more than, ये रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। आंसर हमारा सिर्फ 1 and 2 हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे एटमॉस्फेयर नहीं है स्काई में, स्काई जो है अपीयर ब्लैक करेगा और star do not twinkle, twinkling नहीं होगा। ट्विंकलिंग किस लिए होता है? क्योंकि जो लाइट होता है वो पास करता है डिफरेंट लेयर से, टर्बुलेंट एटमॉस्फेयर शो करता है, इसकी वजह से, ठीक है। चलिए लाइट ईयर क्या होता है? बिल्कुल ये आपको डिस्टेंस की यूनिट है। 1 light year equals to 9.465461 10 to 15 meter, ठीक है, ध्यान रखिएगा। Which of the following is not a natural unit of time? Natural unit of time कौन नहीं है? देखिए स्टैंड ट्रॉपिकल टाइम होता है, tropical year is a natural unit of time, lunar month और डे कहते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड टाइम इस जोन बताता है। स्टैंडर्ड टाइम जो है वो official local time region of a country को बताता है, ना कि आपको टाइम की यूनिट है ये। The unit of measuring distance between the stars is known as, वो लाइट ईयर होता है। If the star are seen to rise perpendicular to the horizon, question number 24 कह रहा है कि if the stars are seen to rise perpendicular to the, अब कह रहा है कि अगर स्टार को हम लोग देखते हैं, if the star are seen to rise perpendicular to the horizon by an observer he is located on the, अब देखिए ये आपका अर्थ हो गया, ठीक है, आप ये इक्वेटर हो गया, ठीक है, ये 0 डिग्री हो गया, ये 90 डिग्री हो गया, ठीक है। अगर आप यहाँ पे हो, अगर मान लो इस दोनों पोजीशन पे आपको स्टार देखने को मिल रहा है, तो आप अगर पोल्स पे हो तो आपको 0 डिग्री फेस करना पड़ेगा, अगर आप इक्वेटर पे हो तो आप 90 डिग्री फील करोगे, ठीक है, तो वो पोजीशन इक्वेटर हो जाएगा। बेसिकली स्टार जो होता है वो पैरेलली मूव करता है सेलेस्टियल इक्वेटर के around north and south celestial poles पे, ठीक है, यही इसी चीज़ को मैंने आपको पॉइंट किया। Celestial north and south poles are straight overhead to geographical north and south pole. जो celestial north and south pole होता है ना, वो ओवरहेड होता है geographical north and south pole के, ठीक है। सेलेस्टियल इक्वेटर जो होता है वो ऑलमोस्ट ओवरहेड होता है ज्योग्राफिकल इक्वेटर के 90 डिग्री टू the poles, सीधी सी बात है। तो ये ऑक्लूजन क्रिएट करता है point east to west in the horizon. Degree of celestial poles are equals in the number of latitude of the equator from the horizon. तो सिंपल सी बात है, 90 डिग्री देखने को आपको मिल जाएगा। अब कह रहा है कि एक पर्सन है जो कि स्टूड अलोन है एक डेजर्ट में खड़ा है, मान लो ये डेजर्ट एरिया है, डार्क नाइट में है, उसका घर जो है wanted to reach his village which was situated 5 kilometre east of the point. मान लो यहाँ पे खड़ा है वो बंदा, <clears throat> ठीक है, अब यहाँ से 5 किलोमीटर दूर पे उसकी विलेज है, ठीक है, ये विलेज है 5 किलोमीटर पे। अब कह रहा है he had no instrument to find the direction but he located the pole star. Pole star आपको नॉर्थ में देखने को मिलता है, ठीक है, पोल स्टार नॉर्थ में देखने को मिलता है, ब्राइटेस्ट स्टार होता है। अब बताइए कि वो किस तरीके से कन्वीनियंट वे से रीच करेगा। अब बताइए अगर वो इस तरीके से मूव करता है तो पोल स्टार उसको इस साइड छूटते दिखेगा, तो लेफ्ट में दिखेगा, तो direction keeping the pole star to his left will be the correct answer. अब क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है the group of star that indicates the direction of pole is. वैसे ग्रुप्स ऑफ स्टार जो डायरेक्शन ऑफ पोल को बताते हैं वो आपको सप्तऋषि होते हैं। सप्तऋषि एक ग्रुप ऑफ स्टार है जो इंडिकेट करता है direction of the pole. Which one of the following is not related to space terminology. देखिए टेलीमेट्रिंग, वेटलेसनेस और सिस ल्यूनर। ल्यूनर है तो आप आराम से इसको कंफर्म कर सकते थे, तो ऑप्शन ABC हो जाएगा। बाइट जो होता है वो मेमोरी की यूनिट है, आपको पता होगा, बाइट्स, बिट्स, निबल ये सब तो मेमोरी की यूनिट है, तो हमारा आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट को चैप्टर पे शुरू करते हैं, सोलर सिस्टम पे। और हम लोग मूव करते हैं सोलर सिस्टम पे, ठीक है। बेसिकली फैमिली ऑफ सन को सोलर सिस्टम कहा जाता है। 8 मेजर प्लैनेट्स हैं, dwarf planets, satellites and countless minor planets होते हैं, एस्टेरॉइड होते हैं, मेट्रोइड्स होते हैं, कॉमेट्स ऑर्बिट होते हैं सन के फॉर्म में, और वो सारे मिलकर के सोलर सिस्टम क्रिएट करते हैं। सोलर सिस्टम की अगर बात करें तो 4.6 बिलियन ओल्ड है, ठीक है। ओरिजिनली बात करें there were 9 planets in the solar system, their distance in ascending order from the sun. अब इसको याद नहीं रखना है, बस इतना समझना है। Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. Pluto is not a planet, तो अब ये हो गया ड्वार्फ प्लैनेट, ठीक है। तो ये सीक्वेंस तो आपको याद ही रहता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हाँ, कभी कभी क्या होता है, आपको अर्थ की डिस्टेंस याद रखनी है, 227.9 मिलियन किलोमीटर है, 227 या 228 मिलियन किलोमीटर आपको डिस्टेंस ये ध्यान रखना है, ठीक है। इसी तरीके से मूव करेंगे। 14 से 25 अगस्त 2006 को 26th general assembly हुआ था इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन का। कहाँ पे हुआ था? प्राग में हुआ था, चेक रिपब्लिक में। असेंबली ने एक्सक्लूड कर दिया प्लूटो को अपनी लिस्ट से, प्लैनेट के लिस्ट से, और इनको रिक्लासीफाई कर दिया एज ए ड्वार्फ प्लैनेट, ठीक है। इनका डिमोशन हो गया। Planet differ from each other depending upon their size, composition, temperature and time taken for a revolution. Main reason था डिफरेंस का, वो था डिस्टेंस फ्रॉम the सन। ये आपको ज़्यादा ध्यान रखना है, जियोग्राफिकली बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। कुछ प्लैनेट जैसे कि मर्क्यूरी हो गए, वेनस हो गया, अर्थ और मार्स हो गए, उनका सॉलिड कोर्स होता है, उनकी जो कोर होती है, जो सरफेस होता है उसकी कोर होती है वो सॉलिड होती है। इनको टेरेस्ट्रियल प्लैनेट कहते हैं। किनको किनको? तो आप देख लो Mercury, Venus, Earth and Mars, ये चार जो हुए ना नियरर बेल्ट के, इसको कहते हैं कोर। और जब ये कोर प्लैनेट होते हैं इनको टेरेस्ट्रियल प्लैनेट कहते हैं। जबकि कुछ प्लैनेट होते हैं वो गैसियस कॉम्पोजिशन के होते हैं, जैसे कि हो गया जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपट्यून, ठीक है। इनकी जो साइज होती है वो बड़ी होती है और इनको जोवियन प्लैनेट्स कहते हैं, ठीक है। इनको जोवियन प्लैनेट्स कहते हैं। जोवियन का मतलब होता है जुपिटर। इन 8 प्लैनेट्स में से अर्थ के पास मैक्सिमम मीन डेंसिटी है। अर्थ की मैक्सिमम मीन डेंसिटी कहने का मतलब हुआ 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब आपको इसकी मीन डेंसिटी है। Mean density of other planet आप देख सकते हो इस तरीके से। अब ये सन हो गया, मर्क्यूरी, वेनस, इसको एक बार देख लीजिए, काफ़ी आसान रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Mars और जुपिटर के बीच में एक एस्टेरॉइड बेल्ट होता है, ठीक है। तो फिर आप देख सकते हो ये कॉमेट्स हो गया। फिर एस्टेरॉइडल बेल्ट जो होता है वो आपको टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स और जोवियन प्लैनेट को सेपरेट कर रहा है एक तरीके से, ठीक है। समझेंगे इसको, कुपियर बेल्ट के बारे में भी समझेंगे, ठीक है। बेसिकली अब ये डिफरेंट डिफरेंट डेंसिटीज़ हैं, तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि अर्थ की डेंसिटी कितनी है, 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। उसी तरीके से मर्क्यूरी 5.4। कभी कभी इससे क्वेश्चन बन जाता है, मतलब ये इस चीज़ को मैं स्किप नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कभी कभी बनता है इस पर क्वेश्चन। तो वेनस की 5.2 ग्राम पर, आप समझो रिलेटिवली कैसे कम हो रहा है कैसे ज़्यादा हो रहा है। मार्स की 3.9 है, जुपिटर 1.3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। अब जैसे जैसे आप अगर स्मोकी जा रहे हो ना प्लैनेट्स की तरफ, तो उसकी ऑब्वियसली है मास पर डेंसिटी कम होते चली जाएगी, मास पर यूनिट वॉल्यूम। तो सैटर्न हो जाएगा आपको 0.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, यूरेनस 1.2, नेपट्यून 1.6। तो जुवियन में अगर हम लोग देखते हैं तो सैटर्न का सबसे कम है, ठीक है। चलिए अब अगर हम लोग सन की बात कर ले तो वो अलोन कैरी करती है 99.8% of total mass of the solar system. ये बात हमेशा ध्यान रखना है, जो सन होता है वो total 99.8% of total mass of solar system को कैरी करता है। सन की मास की बात कर ले 1.989 × 1030 kg होता है, जो कि लगभग 33, आप इतना कर सकते हो 333,000 टाइम्स होता है प्लेनेट अर्थ के। तो सोच लो कितना बड़ा है, ठीक है। मर्क्यूरी जो है वो स्मॉलेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का, जबकि जुपिटर जो है वो लार्जेस्ट है। मर्क्यूरी स्मॉलेस्ट है, जुपिटर जो है वो लार्जेस्ट है, <clears throat> ठीक है। वेनस की बात कर ले वो ब्राइटेस्ट है, नेपट्यून की बात कर ले वो फारदेस्ट है। वेनस ब्राइटेस्ट है, नेपट्यून फारदेस्ट है। नेपट्यून की बात कर ले तो वो मैक्सिमम टाइम लेता है कंप्लीटिंग एक रिवोल्यूशन कंप्लीट करने में सन का, वो होता है 165 ईयर्स। आप समझ लो अगर आप नेपट्यून पे हो तो आपका एक साल 165 साल में होगा, ठीक है, जो हमारा एक साल होता है। The descending order of planet according to their size. अब साइज की बात कर ले तो घटते हुए क्रम में सबसे बड़ा आपको पता है Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Earth, Venus, Mars and Mercury, ठीक है। डिक्रीजिंग ऑर्डर अगर हम लोग बात करें प्लैनेट उन मास से तो आप उसी तरीके से कर सकते हैं, Jupiter, Saturn, Neptune, Uranus, Earth, Mars, Mercury, Mars and Mercury, ठीक है। इसी तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ को समझ सकते हो। <clears throat> अगर हम लोग सारे प्लैनेट्स की बात करें, जुपिटर के पास मैक्सिमम ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। जुपिटर के पास मैक्सिमम ग्रेविटेशनल फोर्स होता है जो कि 23.1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। अर्थ की बात करें तो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, ठीक है।
तो जुपिटर के पास मैक्सिमम ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। जो गैसेस होते हैं जैसे हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन, ये फाउंड होता है अबंडेंस में किस किस प्लैनेट पे, तो जुपिटर, सैटर्न एंड मार्स वाले प्लैनेट में। कौन कौन सी गैसेस आपको देखने को मिलेगी? हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन आपको देखने को मिलेगी अबंडेंस में। एक होता है गोल्डीलॉक जोन्स होता है, इसको हम लोग हैबिटेट जोन भी कहते हैं। एस्ट्रोनॉमी की बात करें, गोल्डीलॉक जोन जो होता है वो एक रेंज होता है ऑर्बिटल ऑर्बिट्स जिसके अराउंड आपको स्टार उसमें आपको देखने को मिलेगा किसी भी प्लानिटरी सरफेस में, जो कि सपोर्ट करता है लिक्विड वाटर को किसी भी particular sufficient amount of atmospheric pressure उनको प्रोवाइड करने पे। लिक्विड वाटर की बात कर लें, is one of the most important cements in finding life on other planets. तो लिक्विड वाटर अगर अवेलेबल है तो लाइफ अवेलेबल हो सकता है। अगर हम लोग प्रेजेंट की बात करें, अर्थ के पास ही एकमात्र सोलर सिस्टम है जिसमें गोल्डीलॉक जोन्स आपको फाइंड मिलता है, ठीक है। यह जोन जो होता है वो नीदर ना तो हॉट होता है ना ही बहुत ज़्यादा कोल्ड होता है। 1514 AD में पॉलिश एस्ट्रोनॉट थे, एस्ट्रोनॉमर्स थे एंड मैथमेटिशियन निकोलस कॉपरनिकस, जिनके बारे में आप जानते हो बचपन से, ने प्रेजेंट किया था एक हैंड रिटन बुक। बुक की नाम क्या थी? Little commentary. इस बुक में उन्होंने ये बताया था कि किस तरीके से जो सन जो होता है वो सेंटर होता है यूनिवर्स का एंड अर्थ उसके अकॉर्डिंग रिवॉल्व करता है, ठीक है। चलिए इसी तरीके से एक वराहमिहिर का नाम याद रखिएगा, जिन्होंने प्रपोज किया थ्योरी को कि मून रिवॉल्व करता है अर्थ के, earth revolve around the sun, ठीक है। जॉन्स केपलर का भी नाम ध्यान रखिएगा, जर्मन एस्ट्रोनॉमर थे, मैथमेटिशियन थे, एस्ट्रोलॉजर थे। वो अपने आपको best 3 laws of planetary motion दिए थे, ये बेस्ट नोन वर्क है इनका। गैलीलियो गैलीली के बारे में भी जान लीजिए, वो फेमस थियोलॉजियन थे इटली के, उन्होंने fundamental particle of falling comets के बारे में बताया था। इंग्लिश साइंटिस्ट आइजैक न्यूटन ने भी fundamental principle of velocity and gravity के रूल को बताया था। तो इतना तो पता चल गया। हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। Which of the following does not belong to the solar system? देखिए इसमें सोलर सिस्टम में कौन बिलोंग नहीं करता है। देखो एस्ट्रोलाइट बेल्ट होता है, प्लैनेट्स होता है, कॉमेट्स होता है, but nebula is not into the solar system. Solar system की बात करें, यह फॉर्म किया था लगभग 4.568 बिलियन ईयर एगो से पहले। सोलर सिस्टम कंसिस्ट करता है सन जो कि एक स्टार है, कॉस्मिक डस्ट और masses attached with each other by gravitational force, planets, dwarf planets, natural planetoid, asteroids, comets, meteoroid and cosmic dust. जबकि नेब्यूला की बात कर ले वो सोलर सिस्टम का पार्ट नहीं है। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है who first propounded the sun is in the centre of our solar system. देखिए सेम चीज है, अब मैंने आपको यहाँ पढ़ा है ना, और सेम चीज को यहाँ पे क्वेश्चन में आ गया, तो क्यों ना हम क्वेश्चन के थ्रू ही चलें, ठीक है। तो आगे से इस बात को हम लोग इसी के थ्रू कैरी आउट करेंगे। Who first propounded that the sun is the center of our solar system and the earth revolves around it? तो सन हमारे सेंटर पे है, अर्थ उसके रिवॉल्व करती है उसके अराउंड में। तो ये कॉपरनिकस के द्वारा दिया गया था। निकोलस कॉपरनिकस जो कि एस्ट्रोनॉमर है, साइंटिस्ट, मैथमेटिशियन है पोलैंड के। 1514 में कॉपरनिकस ने प्रपाउंड किया था हेलियोसेंट्रिक थ्योरी। याद रखिएगा थ्योरी का नाम हेलियोसेंट्रिक थ्योरी कहते हैं सोलर सिस्टम का, जिसने उन्होंने बताया कि कमेंटेरियलिस, that is एक लिटिल कमेंट्री नाम का एक बुक था, उसमें उन्होंने बताया कि इस तरीके का होता है कि सन जो होता है वो सेंटर पर होता है और अर्थ उसके चारों ओर रिवॉल्व करती है, ठीक है।
इसी के साथ साथ इंडियन एस्ट्रोनॉमर थे एक वराहमिहिर, उन्होंने भी सेम थ्योरी को बताया था 1000 साल पहले, कॉपरनिकस की 6th century में ही बता दिया था। उन्होंने मेंशन किया था कि मून जो है वो रिवॉल्व करता है अर्थ के और अर्थ रोटेट करता है सन के। सोच लो। The scientist who first discovered that the earth revolves around the sun, अर्थ जो है वो सन के चारों ओर रिवॉल्व करता है। तो ये किसके द्वारा बताया गया था? कॉपरनिकस, ठीक है। वराहमिहिर मत अगर ऑप्शन में रहे तो टिक मत मारिएगा, क्योंकि ऑप्शन ये लोग कॉपरनिकस ही समझते हैं। Which scientist said for the first time that the earth revolves around the sun and that of the earth is not the center of the universe? It's Copernicus. Then move to the next question. कह रहा है which one of the following statement is correct with reference to our solar system? तो the earth is the densest of all the planet in our solar system, absolutely correct. The predominant element in the composition of earth is silicon, absolutely wrong. Sun contains 75% of the mass of the solar system, no, 99% लगभग ये मास कैरी आउट करता है। The diameter of the sun is 190 times that of the earth, बिल्कुल गलत, 333,000 अप्रॉक्सीमेट आपको वेट के अकॉर्डिंग और फिर मास डायमीटर बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब देखिए अगर हम लोग बात करें एवरेज डेंसिटी ऑफ अर्थ की, तो ये हाईएस्ट है सारे 8 प्लैनेट्स में। सिर्फ इतना जान लीजिए अर्थ का 5.514 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है डेंसिटी ऑफ प्लैनेट। अब तो पता ही है कि मर्क्यूरी का 5.42 है, वेनस का 5.24 है। देखिए आपको कम से कम इतना ध्यान रखना कि अर्थ के बाद मर्क्यूरी, ठीक है, सबसे कम आपको मैंने बताया 0.68 है, क्लियर है। इसी तरीके से अगर हम लोग लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट की बात करें अर्थ पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इसको आप अपने नोट्स में डाल सकते हैं। आयरन जो है वो 32.07% है, फिर ऑक्सीजन है 30%, सेकंड है अर्थ है आयरन, फिर ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन सेकंड है, एंड then silicon है 15.12। तो आपको याद रखना है, ठीक है, iron oxygen silicon, iron oxygen silicon, ठीक है, <clears throat> हाँ, आयरन ऑक्सीजन सिलिकॉन, ये कॉम्पोजिशन ऑफ अर्थ की बात हो रही है। सन लगभग 99.8% मास को कैरी आउट करता है। डायमीटर ऑफ सन लगभग 109 टाइम्स ऑफ अर्थ डायमीटर है, 109 टाइम्स ज़्यादा है। The number of planets in the solar system is, तो 9 हो जाएगा। अब ये ओल्ड रिकॉग्निशन की बात कर रहे हैं, अभी की बात कर रहे हैं तो एक ड्वार्फ हो जाएगा, 8 हो जाएगा टोटल। चलिए क्वेश्चन सेवन का रहा which of the given two planet are between Mars and Uranus in order of distance from the sun. Distance from the sun से बताना है, तो ये आपको जुपिटर एंड सैटर्न हो जाएगा, ठीक है। Arrange the planet given below in order to increasing distance from sun. तो ये क्वेश्चन बहुत आसान था, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. तो ये आपको हो जाएगा टू अर्थ हो जाएगा पहले, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. फिर जुपिटर हो जाएगा, फिर आपको यूरेनस हो जाएगा, फिर प्लूटो हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर ये हो जाएगा हमारा।
The planets between earth and sun, earth और सन के बीच में प्लैनेट कौन है, तो वो आपको है Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. तो आप देख लो सन, प्लूटो को डिस्कार्ड कर दो, तो अर्थ और इसके बीच में तो ये हो जाएगा आपको मर्क्यूरी एंड वेनस, ठीक है। चलिए, the earth is located between, earth कहाँ कहाँ लोकेटेड है, ये सब क्वेश्चन बहुत आसान होती है, वेनस एंड मार्स हो जाएगा। Which is true about planets, planets के बारे में ट्रू क्या है? Planets are non luminous bodies, luminous bodies है, नॉन ल्यूमिनस तो नहीं होगा। एंड don't sign, ये गलत है। Planet shine though they are non luminous bodies, ये एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट है। नॉन ल्यूमिनस होने के बाद भी ये साइन करती है, मतलब don't sign नहीं होगा, साइन होगा, ठीक है। प्लैनेट्स जो होता है वो नॉन ल्यूमिनस बॉडी है, लेकिन साइन करती है because they reflect the light of the sun, सन की वजह से वो साइन करती है, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 को। देखिए कह रहा है smallest planet of the earth of the solar system, तो पहले तो प्लूटो था, लेकिन अभी क्या हो गया, मर्क्यूरी हो गया, ठीक है। Largest planet of the solar system तो आपको पता ही है जुपिटर है, ठीक है। थर्ड कह रहा है planet second to the sun in the solar system, Mercury, Venus, Venus हो जाएगा second to the third, second to the sun. Planet nearest to the sun Mercury, ठीक है। तो आपको आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, क्लियर है। चलिए, स्मॉलेस्ट प्लैनेट प्लूटो था पहले, अब ये कट हो गया, अब हो गया Mercury. Largest planet Jupiter, planet second to the sun Venus, planet nearest to the sun Mercury. The planet nearest to the sun is Mercury. Which of the following is not properly matched, इसमें से कौन प्रॉपरली मैच नहीं है? The largest planet of the solar system कौन है? <clears throat> Jupiter, absolutely correct. Smallest planet कौन है सोलर सिस्टम का? Mercury, absolutely correct. The brightest है वेनस, ये भी करेक्ट है। Slowest moving planet of solar system, देखिए स्लोएस्ट मूविंग मार्स नहीं है। अगर हम लोग बात करें, देखिए नेपट्यून जो होगा सबसे स्लोएस्ट मूविंग है, ठीक है। वो मैंने बताया था आपको 165 ईयर लेता है एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने के अराउंड the सन, तो 165 years taken by Neptune to complete one revolution around the sun, तो नेपट्यून हो जाएगा, आंसर हमारा डी हो जाएगा। Let's move to the next question. कह रहा है <clears throat> arrange the following in decreasing order of size and select the correct answer from the. अब देखिए साइज के अकॉर्डिंग आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर पे इसको अरेंज करना है, डिक्रीजिंग ऑर्डर पे। तो देखिए जुपिटर सबसे पहले आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा, जुपिटर के बाद सैटर्न आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, फिर अर्थ आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, यूरेनस आ जाएगा, ठीक है। Jupiter, Saturn, Earth, Uranus, Jupiter हो गया 1, सैटर्न हो गया 4, 1 4 3 2, 1 4 3 2 will be the correct answer. Hydrogen, helium and methane are in the main gases present on. देखिए हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन जो होता है ना वो प्रेजेंट होता है जुपिटर पे, सैटर्न पे, यूरेनस पे, नेपट्यून पे। जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपट्यून, ठीक है। संजय पे होता है, SUNJ पे आपको प्रेजेंट होता है हाइड्रोजन, हीलियम एंड मीथेन। अब देखिए यूरेनस नेपट्यून पे होता है, प्लूटो खत्म हो गया। जुपिटर, सैटर्न एंड मार्स पे नहीं होता, ठीक है। यूरेनस, नेपट्यून, वेनस पे नहीं होता, मार्स एंड वेनस पे नहीं होता, तो फिर ये ऑप्शन इनकरेक्टली फ्रेम्ड है। Which of the following is not a planet of solar system? Mercury, yes. Venus, yes. Saturn, yes. Florida will not be considered as the planet inside the solar system.
The term Goldilocks zone is often seen in the news is the context of, क्या है वो बेसिकली? देखिए अर्थ लाइक प्लेनेट को खोजना है हमें, ठीक है, आउटर स्पेस में अर्थ लाइक प्लेनेट खोजना है, वहाँ पे लिक्विड स्टेट में कुछ हमें मिल जाए, ये हम खोजते रहते हैं, तो उसी जोन को गोल्डीलॉक जोन कहते हैं। तो ये आंसर हमारा सी हो जाएगा। तो बेसिकली एस्ट्रोनॉमी में <clears throat> जो हैबिटुअल जोन होता है सरकमस्टेलर वाला, उसको हम लोग गोल्डीलॉक जोन कहते हैं। बेसिकली ये हैबिटेबल जोन होता है एक कोई भी स्टार के आसपास में, जहाँ पे टेम्परेचर आपको बहुत ही फ्रेम में मिलेगा, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं, बहुत ज़्यादा ठंड भी नहीं, ठीक है। लिक्विड वाटर एग्जिस्ट करेगा उस प्लेनेट में। अर्थ एकमात्र ऐसा प्लेनेट है जहाँ पे इनहेबिटिंग लाइफ है इंटायर सोलर सिस्टम में। मार्स को थोड़ा सा इसको ना मानते हैं कि हाँ मार्स पे पॉसिबल हो सकता है, फिजिबिलिटी है, इसलिए मार्स को हम लोग खोजते रहते हैं हमेशा कुछ ना कुछ। लिस्ट 1 लिस्ट 2 को चूज करना है। प्लेनेट लिस्ट 1 प्लैनेट्स दिया हुआ है, लिस्ट 2 दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको बताना क्या है, हाँ चलिए, इसमें से कौन प्लैनेट है, कौन सैटेलाइट है, कौन कॉमेट है, कौन प्लेनेटॉइड और आर्टिफिशियल सैटेलाइट है। तो प्लैनेट आपको पता चल जाएगा यूरेनस है, तो ए का 2 हो जाएगा, ए का 2 आंसर हमारा या तो ए हो जाएगा नहीं तो डी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग बात कर लेते हैं सैटेलाइट की बात कर लेते हैं। तो ऑब्वियसली आपको पता है moon is a natural satellite, तो बी का 1 हो जाएगा। ये आप यहाँ भी श्योर हो गए, तो ये भी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया आपका। अब देखिए कॉमेट कह रहा है, कॉमेट जो है वो हैली कॉमेट, आप बहुत बार नाम सुने होंगे हैली कॉमेट, बहुत बार नाम सुनने में आएगा एग्जाम में, या फिर कहीं भी पेपर कटिंग पढ़ते होगे तो हैली कॉमेट आपको सुनने को मिलता होगा। सी का 4 हो जाएगा, तो मैं यहाँ से ऑप्शन को एलिमिनेट कर लूंगा। प्लेनेटॉइड और आर्टिफिशियल सैटेलाइट की बात कर ले तो ये आपको मैराइनर है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अब कह रहा है which of the following statement are correct regarding the solar system. पहला, Mercury is the hottest planet of the solar system, absolutely wrong. Ganymede satellite of Saturn is the largest satellite of the solar system, ये भी रॉन्ग है। Neptune is surrounded by methane gas, methane gas rings of sub zero temperature, ये एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट है। Phobos and Deimos are two satellites of Mars, ये भी एब्सोल्युटली करेक्ट है। 3 एंड 4 आपका करेक्ट हो जाएगा, आंसर सी हो जाएगा। अब देखिए अगर हम लोग बात करें, वेनस जो है वो हॉटेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का, मर्क्यूरी नहीं है, ठीक है। वेनस जो है वो हॉटेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का। अब हम लोग मूव करते हैं द सन पे, ठीक है। सन को देखते हैं, क्वेश्चन के थ्रू ही जाएंगे, रिवर्स एक्शन होगा हमारा। Which of the following statement is true regarding each movement, earth movement, ठीक है। अर्थ के मूवमेंट के कारण कौन सा स्टेटमेंट हमारा करेक्ट होगा, ये हम लोग देखते हैं। Earth rotates on its axis from west to east resulting into seasonal changes, ठीक है। और सेकंड कह रहा है earth revolution around sun results into occurrence of day and night on earth. देखिए रिवॉल्यूशन एंड रोटेशन दोनों की मतलब समझिए। अगर रिवॉल्व कर रहा है, अगर वो अपने एक्सिस पे रोटेट कर रहा है तो स्पिन कर रहा है, या तो एंटी क्लॉकवाइज हो सकता है या फिर क्लॉकवाइज हो सकता है। रिवॉल्यूशन की बात करेंगे तो कंप्लीट एक रिवॉल्यूशन लेगा, क्लियर है। अगर हम लोग बात करें नाइट एंड डे, अर्थ की अगर बात करते हैं तो रोटेशन की वजह से आता है। नाइट एंड Night and day rotation की वजह से आता है, ठीक है। तो ये हमारा रॉन्ग हो गया, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग दे रखा है क्योंकि रोटेशन में सीजनल चेंजेस दे रखा है। अगर रोटेशन से सीजनल चेंजेस होगा तो हर दिन सीजन चेंज हो जाएगा। तो नाइट एंड डे जो ऑकर होता है वो रोटेशन की वजह से आता है, अपने एक्सिस पे वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करता है, जबकि rotation of earth around the sun की बात करें तो सीजनल चेंजेस वेरिएशन आता है। तो दोनों हमारा इनकरेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है the substances present at the centre of the sun are in. जो सेंटर ऑफ the सन है उसमें जो सब्सटेंस प्रेजेंट है वो किस चीज़ का है। देखिए अगर हम लोग बात करें सन के टेम्परेचर की तो लगभग आपको 1.5 लाख डिग्री सेल्सियस के आसपास है मान लीजिए। तो इतना ज़्यादा टेम्परेचर है ना कि जो भी सब्सटेंस उसके अंदर प्रेजेंट है सेंटर ऑफ the सन में वो इधर गैस के फॉर्म में है या प्लाज्मा के फॉर्म में है। प्लाज्मा जो है वो फोर्थ स्टेट है मैटर का, तो यहाँ पे कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, ठीक है। चलिए, solar energy is due to which form? Nuclear fusion. याद रखिएगा फ्यूज की वजह से। फ्यूज अगर मान लीजिए ये दो ऑब्जेक्ट हैं और ये एक सिंगल ऑब्जेक्ट है, अगर फ्यूजन करना है तो हमें इस दोनों को ऐड करना है, ठीक है। फ्यूज करेंगे तो उसकी न्यूक्लियस कैपेबिलिटी बढ़ेगी, ठीक है। फ्यूज हो रही है मतलब आपस में मिल रही है, तो इसमें क्या होगा, इस तरीके का फॉर्मेशन हो जाएगा और ये इस तरीके से फॉर्म होकर फिर बड़ा सा सर्कल बन जाएगा। फ्यूज कर रहा है। तो न्यूक्लियर रिएक्शन की बात करें तो दो कैटेगरी में डिवाइड होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन एंड फ्यूजन होता है। न्यूक्लियर फ्यूजन जो होता है जिसमें एक हेवी न्यूक्लियस डिवाइड करता है, तो फ्यूजन जो होता है ना, न्यूक्लियर फिजन में टूटती है न्यूक्लियस, एक हेवी न्यूक्लियस टूटेगी और दो या दो से ज्यादा न्यूक्लियाई की फॉर्म करेगी। फ्यूजन की बात कर लेंगे, वो प्रोसेस है जहां पे दो या दो से ज्यादा स्मॉल न्यूक्लियाई कंबाइन करती है आपस में और एक हेवी न्यूक्लियस की फॉर्मेशन करती है, ठीक है। एनर्जी क्या, energy heat and light release करती है जब भी होती है, तो ये न्यूक्लियर फ्यूजन एंड फ्यूजन। अब याद रखिएगा जो स्टार्स होता है वो न्यूक्लियर फ्यूजन से होता है, ठीक है। एक चीज और मैं आपको बता दूं, जो सन पे भी न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। और दूसरी बात मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि हाइड्रोजन गैस को बनाने, हाइड्रोजन बॉम्ब को बनाने में कौन सी रिएक्शन होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन या फ्यूजन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है diamond ring is a phenomena observed. आप कभी देखे होंगे जब इक्लिप्स लगता है तो एक डायमंड रिंग का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। वो कब होता है? At the start of the total solar eclipse, no it's wrong. At the end of the total solar eclipse, ये भी रॉन्ग है। पार्शियल जो लाइट निकलती है ना बाहर से, अब देखो आंसर क्या हो जाएगा, only along the peripheral region of the totality trail, only in the central region. Central region में नहीं होता है, पेरिफेरल में ही होता है। देखो ये पूरा का पूरा डार्क हो जाएगा, देखो इस तरीके से ये कंप्लीट डार्क हो गया आपको, ठीक है। और पेरीफेरी पे लाइट दिखता है, हल्का सा सन का जो एज होता है वो पेरीफेरी पे आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर है इस तरीके से। तो ये टोटल का टोटल आंसर हमारा सी हो जाएगा। डायमंड रिंग जो होता है इफेक्ट, वो ऑकर होता है at the beginning and the end of the totality during the total solar eclipse.
It is as the last bits of the sunlight passes through the valley on the moon's limb and at the faint corona around the sun it just becoming visible. ठीक है, एक आपने कंसेप्ट सुना होगा कोरोना फॉर्मेशन। तो बेसिकली ये रिंग शेप का लगता है और जैसे कि एक डायमंड के ऊपर ग्लिटरिंग लगा होता है उसी तरीके से। टोटल सोलर इक्लिप्स की बात करें तो आपको लगभग 7.5 मिनट से ज़्यादा ये लॉन्ग नहीं करता है, तो ये भी याद रखिएगा। That solar eclipse occur on, कब कब आती है? तो न्यू मून डे पे आती है। सोलर इक्लिप्स की बात कर ले, जब मून आता है, देखो सन हो गया, अर्थ हो गया, बीच में अगर मून आ गया, सोलर इक्लिप्स का कंडीशन जान लो, मून आ जाता है अर्थ एंड सन के बीच में, एंड मून क्या करता है, मून शैडो कास्ट करता है अर्थ पे। मून जो होगा वो शैडो कास्ट करेगा अर्थ पे, इससे क्या होगा, डार्कर साइड आपको देखने को मिलेगा। एक सोलर इक्लिप्स जो होता है वो टेक प्लेस होता है at the phase of new moon, अमावस्या का दिन कहते हैं उसको, कंप्लीट आपको शैडोइंग हो जाएगा अर्थ का। When it passes directly between the sun and the earth and its shadow fall upon the surface of the earth. ठीक है, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, और बचपन से जानते हो इस चीज को। ठीक है, चलिए मूव करते हैं। Every solar eclipse occur on, तो बिल्कुल अमावस्या वाले दिन पे होता है। When does solar eclipse occur? तो when the moon comes between the sun and the earth. ठीक है, तो solar eclipse achieve totality only in limited geographical region because, अब देखो सिर्फ और सिर्फ लिमिटेड ज्योग्राफिकल रीजन में ही ये टोटलिटी को ऑब्जर्व कर पाते हैं। इसका रीजन क्या होता है, देखो बेसिकली क्या होता है, the size of the shadow of the moon on the earth is small as compare to the cross section of the earth. अब बिल्कुल जो मून का साइज है, मून जो है नेचुरल सैटेलाइट है अर्थ का, मून जो है काफी नियर है हमारे अर्थ के। तीसरी बात यह है, मून की जो साइज है वो अगर हम लोग कंपेयर करेंगे उसको अर्थ से तो काफी छोटा है। The size of the shadow of the moon, shadow की जो साइज होगी अर्थ पे वो बहुत स्मॉल होता है उसके cross section of the earth के, तो complete area of the earth को वो वेरीफाई नहीं कर पाता, तो बहुत जगह ये चीज देखने को आपको नहीं मिलती है। तो ज्योग्राफिकल एरिया जो होगी वो लिमिटेड होगी, आंसर हमारा ये हो जाएगा। ठीक है, सोलर इक्लिप्स जो ऑकर होता है जब मून आ जाता है आपको अर्थ एंड सन के बीच में, इस सिचुएशन में क्या होता है, the part of the earth which is towards the sun, obvious सी बात है जो सन की तरफ है, वैसे भी अर्थ क्या है, अर्थ हल्का सा टिल्टेड है, ठीक है, कुछ डिग्री पे, ठीक है। अब देखो इस तरीके से आप देखे होंगे तो जो पार्ट अगर सन के साइड आ रहा है, जो साइड सन के साइड फॉल कर रहा है, वहां उधर उस साइड में आपको डार्क देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये सिचुएशन क्रिएट होगा। चलिए 9th number question कह रहा है सन्स हालो इफेक्ट। आप देखे होंगे कभी कभी फिनोमेना होता है, कभी गूगल करना हालो इफेक्ट, ठीक है, उसमें क्या होता है, सर्कल सा बनता है, एकदम सर्कल सा, एकदम सर्कल सा बनेगा और बहुत ही ब्यूटीफुल फिनोमेना है। आप एक बार चेक करना, मैंने इसको लाइव भी देखा है, आप देख सकते हो उसको, कभी कभी फील कर सकते हो, आपको एकदम सर्कल सा बन जाएगा स्पेस पे। तो जो हालो इफेक्ट होता है ना, वो बिल्कुल प्रोड्यूस होता है by refraction of light in किस चीज में, देखिए तो बेसिकली क्या होता है, जो कभी कभी क्या होता है आइस क्रिस्टल फॉर्मेशन हो जाता है सीरस क्लाउड में, कुमुलोनिम्बस में नहीं, सीरस क्लाउड में हो जाता है। तो कुमुलोनिम्बस क्लाउड नहीं होगा, वाटर वेपर स्ट्रेटस क्लाउड में फॉर्मेशन नहीं होगा, स्ट्रेटस क्लाउड में भी नहीं होगा, डस्ट पार्टिकल की तो बात ही नहीं होगी, आइस क्रिस्टल का फॉर्मेशन हो जाता है सीरस क्लाउड में, उसकी वजह से हालो इफेक्ट दिखता है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देखने को आप इसको एक्सपेक्ट कर सकते हो। जो सन हालो फिनोमिना है आप गूगल करके देखना, बहुत ही सुंदर फिनोमिना है। एक सर्कल फॉर्म करता है जो कि अपीयर होता है अराउंड the सन। जब भी सन रे पास होता है आइस क्रिस्टल से, upper level of cirrus cloud में जब वो टच करता है, sun's halo become visible due to the refraction of the rays. Now moving to the next question, one astronomical unit is average distance. Astronomical unit की बात करें तो ये बेसिकली डिस्टेंस, एवरेज डिस्टेंस होता है अर्थ और सन के बीच का, तो आंसर हमारा ये हो जाएगा, astronomical unit measures the average distance between the earth and the sun. अगर एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की बात करें या मीन डिस्टेंस होता है अर्थ और सन के बीच का, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट आप याद रखिए 149.589 10⁶ किलोमीटर और you can say 149.6 million kilometre. ठीक है, 10⁶ किलोमीटर ही याद रखिए, जो भी आपको समझ में आए। 1 मीटर -1 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एक इन अगर इसको वेरियस यूनिट में अगर हम करते हैं मीटर में, तो वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट जो होता है 149.598 into 10⁹ हो जाएगा मीटर के फॉर्म में। मिलीमीटर की बात करें तो वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट हो जाएगा, सिर्फ कन्वर्शन है, इसमें कुछ ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, बस इतना याद रखिए 149.59 या फिर 150 मिलियन किलोमीटर या 10⁶ किलोमीटर याद रख लीजिए, that's it. ठीक है, लेकिन हाँ ये याद रहना चाहिए आपको। अब कह रहा था एवरेज और mean distance between the earth and the sun is, बिल्कुल सेम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट की बात हो रही है तो 115 10⁶ किलोमीटर, 149.56 into 10⁶ kilometre और 149.56 into that is million kilometre, और इसको आप कन्वर्ट कर सकते हो। तो 150 आपको ध्यान रखना चाहिए ऑन एन एवरेज। ठीक है, let's move to the next question. The distance between the earth and the sun is, simple सा क्वेश्चन है, same question, 149.6 million kilometre. The earth is nearest to the sun on, अब देखिए आपको बताना है कौन सा दिन पे अर्थ जो होता है वो नियरेस्ट होता है सन के, वो होता है आपको 3 जनवरी। जो डिस्टेंस होता है सन और अर्थ का वो मिनिमम होता है फर्स्ट वीक ऑफ जैन में। इस सिचुएशन में या फिर इस पोजीशन में इसको हम लोग पेरीहिलियन कहते हैं। पेरीहिलियन और एपीहिलियन का कंडीशन आपको पता होना चाहिए। पेरीहिलियन कंडीशन में क्या होता है, अर्थ बहुत ही नियरेस्ट होता है सन के। जब हम लोग पेरीहिलियन की बात करते हैं वो 4 जनवरी को होता है, जबकि 4 जुलाई को सन सबसे दूर होता है हमारे अर्थ के, तो वो एपीहिलियन होता है। पेरीहिलियन सन नजदीक होगा अर्थ के, 4 जनवरी की बात करेंगे। एपीहिलियन की बात करेंगे। Now size of the sun is how many times bigger than that of the earth, तो कितना टाइम्स है, तो ये 109 टाइम्स है। अगर हम नासा की बात करें तो साइज ऑफ the सन जो है वो 109.2 टाइम्स है डायमीटर ऑफ the earth के। डायमीटर ऑफ the earth की बात करें 6400 किलोमीटर है approx. The mean radius of sun है, आपको वैसे आपको एग्जैक्ट डाटा ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन अर्थ की इक्वेटोरियल रेडियस याद रख लीजिए 6378।
ठीक है, तो लगभग 109 टाइम्स आपको देखने को मिल जाएगा। Size of the sun is 109 times that of the earth. हम लोग स्टार्ट करते हैं मर्क्यूरी का। अब स्टार्ट करते हैं मर्क्यूरी को। बेसिकली ये सबसे छोटा प्लेनेट है हमारे सोलर सिस्टम का और ये नियरेस्ट है सन से। ठीक है, एक अगर रोटेशन की बात करें मर्क्यूरी की तो लगभग 88 डेज लेता है आपको कंप्लीट रोटेशन में। मर्क्यूरी एंड वेनस जो होता है वो उसके पास कोई सैटेलाइट नहीं होती है। एटमॉस्फेयर का एब्सेंस होता है जिसकी वजह से कोई भी लाइफ मर्क्यूरी पे पॉसिबल नहीं हो पाया है। ठीक है, चलिए अगर हम लोग टेम्परेचर रेंज की बात करें तो 610 डिग्री सेल्सियस आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। मैरिनर 10 एक सैटेलाइट लॉन्च किया गया था नासा के द्वारा, जो ट्रैवल किया था बहुत ही क्लोज मर्क्यूरी के, और वहाँ की बहुत सारे डिस्क्रिप्शन को लेके आया था। और उस डिस्क्रिप्शन से ये पता चला कि जो सरफेस है मर्क्यूरी का, वहाँ पे number of mountains and plains आपको देखने को मिलेगा। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। कह रहा है the planet Mercury is revolving around the sun in an elliptical orbit as shown in the given figure. The kinetic energy of the Mercury is greatest in the point is leveled. देखिए ये सन है, ठीक है, डिफरेंट पोजीशंस दे रखा है A D C B। जितना ज़्यादा नज़दीक डिस्टेंस होगा ना उतना ग्रेविटेशनल पुल ज़्यादा लगेगा, उतनी ज़्यादा वेलोसिटी से, उतनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी से मूव करेगा आपका मर्क्यूरी। तो नियरेस्ट पोजीशन क्या है, ए है, तो आंसर हमारा ये हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था, बेसिक Physics था। Which of the following planet takes the least time to orbit the sun? तो कौन सा प्लेनेट है? मर्क्यूरी है, ऑब्वियस है। मर्क्यूरी जो होता है सबसे लेस टाइम लेता है वो कंप्लीट रोटेशन सन का करने का। The time taken by all 8 planets to complete one rotation ये दे रखा है। मर्क्यूरी की बात कर ले, नियरली 88 डेज होता है। वेनस 224 डेज लेता है, अर्थ 365.26 डेज लेता है और मार्स 686, जुपिटर सिर्फ 11 दिन लेता है। ठीक है, यहाँ पे अगर बात करें तो मर्क्यूरी आपका ऑप्शन में हो जाएगा। ले जुपिटर 11 ईयर्स लेता है, I am extremely sorry for this. Saturn लेता है 29 ईयर्स, यूरेनस लेता है 84 ईयर्स, नेपट्यून लेता है 164 ईयर। तो सबसे ज्यादा दिन लेता है नेपट्यून, सबसे कम लेता है मर्क्यूरी। मर्क्यूरी 88 डेज लेता है, नेपट्यून 164 डेज लेता है। किसी भी तरीके से अगर आप लगभग किसी भी प्लेनेट को आप 365 या 367 के आसपास ले जाइएगा तो वो हो सकता है वो अर्थ की तरह बिहेव करने लगेगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 3 कह रहा है the two planets having no satellites are. कौन कौन से ऐसे प्लेनेट है जिसकी कोई सैटेलाइट नहीं है? मर्क्यूरी एंड वेनस का कोई सैटेलाइट नहीं है। ठीक है, अर्थ की सैटेलाइट की बात कर ले, देखिए there are only two planets जिसके पास इन सोलर सिस्टम जिसके पास कोई भी नेचुरल सैटेलाइट नहीं है, वो है आपका मर्क्यूरी वेनस। मर्क्यूरी वेनस दो ऐसे प्लेनेट है जिसकी कोई नेचुरल सैटेलाइट नहीं है। अब देखिए अर्थ की एक सैटेलाइट है, Jupiter 79, Uranus 27, Mars 2, Saturn 82, Neptune 1, Neptune 14। एक बार आप क्रॉस वेरीफाई कर लेना, रिसेंट में कुछ अपडेट्स हुए होंगे तो इसको आप मैनेज कर लेना। ठीक है, और अगर प्लूटो जो ड्वार्फ प्लैनेट है उसके पास 5 है, ये भी समझ लीजिए। Which of the following planets does not have the satellite, इसमें से किसके पास नहीं है, तो मर्क्यूरी और वेनस के पास नहीं है, तो आंसर हमारा डी हो जाएगा। Which of the following planet does not have any satellite, तो आपको यहाँ पे मर्क्यूरी और वेनस होता है तो आंसर बी हो जाएगा। Which of the following pair of planet is without satellites, तो आंसर हो जाएगा मर्क्यूरी एंड वेनस, ठीक है। चलिए ऑप्शन कह रहा है the albedo of an object determines its visual brightness when viewed with reflected light, ठीक है। देखिए अल्बेडो का मतलब क्या होता है, अल्बेडो का मतलब ये होता है ना कि कितना कोई भी ऑब्जेक्ट वाइट है। वाइट कहने का क्या मतलब हुआ, कितना ज़्यादा वो अपने बॉडी से रिफ्लेक्ट कर देता है सन को। किसी भी चीज़ का, जैसे मान लो स्नो, प्योर स्नो का अल्बेडो 1 होता है, ठीक है। जैसे जैसे क्या होता है पार्टिकल उसमें सूट पार्टिकल मिक्स होते हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, या फिर कार्बन की पार्टिकल मिक्स होती है, वैसे वैसे अल्बेडो की वैल्यू गिरते जाती है। और जैसे जैसे अल्बेडो की वैल्यू गिरती है उसमें हीट ट्रैपिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है, जिसके बाद से ग्लोबल वार्मिंग इफेक्ट के कारण ग्लेशियर पिघलने लगता है, ठीक है। तो अल्बेडो का मतलब यही हुआ। तो अब देखिए कह रहा है कि अल्बेडो जो होता है वो किसी भी ऑब्जेक्ट का ये डिटरमाइन करता है कि उसकी विजुअल ब्राइटनेस कितनी है जब हम लोग उसको व्यू करें किसी रिफ्लेक्टेड लाइट से। तो एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकंड कह रहा है albedo of Mercury is much greater than albedo of earth. Albedo of Mercury बहुत ज़्यादा होता है अर्थ से, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, ठीक है। तो आंसर हमारा सिर्फ ए हो जाएगा। अब देखिए अल्बेडो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, अगर मर्क्यूरी की अल्बेडो की बात करें तो 0.138 है, अर्थ की 0.367 है, ये आपको ध्यान रखना है। मर्क्यूरी की अल्बेडो की बात कर ले तो 0.138 है, जबकि अर्थ की बात कर लेंगे तो 0.367 है, ठीक है। मर्क्यूरी 0.138, अर्थ 0.367। चलिए अब वेनस पे चलते हैं। इसको हम लोग ट्विन सिस्टर भी कहते हैं अर्थ की, ठीक है। वेनस जो होता है वो ब्राइटेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम में, इसको हम लोग मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी कहते हैं, ठीक है। डिस्टेंस जो है sun and Venus is approximately 108 million kilometre है। यह सेकंड क्लोजेस्ट प्लैनेट है हमारे सन के, मर्क्यूरी के बाद, ठीक है। यह लगभग 225 दिन लेता है एक रिवॉल्यूशन को कंप्लीट करने में, ठीक है। यह जो है हॉटेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का, जिसकी एवरेज टेम्परेचर है 464 डिग्री सेल्सियस या फिर 737 केल्विन, ठीक है। टेम्परेचर की बात कर ले, मर्क्यूरी 167 डिग्री सेल्सियस है, वेनस 464 डिग्री सेल्सियस है, अर्थ 15 डिग्री सेल्सियस है, मार्स -63 डिग्री सेल्सियस है, जुपिटर -1010 या 110 डिग्री सेल्सियस है, सैटर्न -140, यूरेनस -195, नेपट्यून -200 है, ठीक है। तो जितने भी प्लैनेट हैं हमारे सोलर सिस्टम में, वेनस और यूरेनस को छोड़ दीजिए तो वो रोटेट एंटी क्लॉकवाइज करते हैं। मतलब आप यूवी रेज को छोड़ दीजिए, वेनस और यूरेनस को छोड़ दीजिए, बाकी सारे के सारे जो भी प्लैनेट्स हैं सोलर सिस्टम में वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट होते हैं, that is west to east rotate होते हैं, ठीक है। ये क्लॉकवाइज हो गया तो ये एंटी क्लॉकवाइज हो गया, क्लियर है।
सारे के सारे एंटी क्लॉकवाइज रोटेट होते हैं, लेकिन वेनस और यूरेनस क्लॉकवाइज होते हैं, ठीक है। अब कुछ एविडेंस मिला है हमको एटमॉस्फेयर में, जो कि प्लैनेट वेनस बताता है कि 90% of the atmosphere of Venus is limited within 9 kilometre of the altitude, इसीलिए ये ज़्यादा आपको फॉर्मेशन में हेल्प नहीं कर पाया। The atmosphere of Venus की बात कर ले तो बेसिकली कंप्राइज करता है CO2 with temperature increasing above 400 degree Celsius. तो अब 400 डिग्री सेल्सियस होगा तो कहाँ से कोई वो कर पाएगा, तो जो पूरी की पूरी प्लैनेट है ना वो प्रेशर कुकर की तरह कंडीशन को बियर करता है, ठीक है। तो वहाँ पे कोई भी लाइफ सस्टेन करना इम्पॉसिबल है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें जिस तरह मर्क्यूरी, वेनस के पास में कोई भी नेचुरल सैटेलाइट नहीं है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया Mercury and Venus has no natural satellite. 1989 की बात करते हैं, मैगलन एयर स्पेस क्राफ्ट था जिसको भेजा गया था वेनस पे on a radar mapping mission 4 साल के लिए फ्रॉम 1990 से 1994। और वहाँ पे ऑब्जर्व किया गया कि प्लैनेट वेनस है ना, उसकी जो फीचर है वो बेसिकली जितनी भी चीज़ें कंडीशंस थी वो पता किया गया। सैटेलाइट को नेम किया गया आफ्टर फर्डिनेंड मैगलन के द्वारा, एक फेमस पोर्तुगीज एक्सप्लोरर थे 16वीं शताब्दी में। चलिए मूव करते हैं the hottest planet of the solar system, बिल्कुल वेनस है, मैंने इसके एक्सप्लेनेशन को ऑलरेडी पढ़ दिया है तो पढ़ने की जरूरत नहीं है। Which planet is known as evening star, तो ये इवनिंग स्टार किसको कहते हैं, तो ये वेनस को कहते हैं, ठीक है। हाँ, वेनस को हम लोग इवनिंग स्टार कहते हैं, मॉर्निंग स्टार भी कहते हैं, जबकि मार्स को हम लोग रेड प्लैनेट कहते हैं। सैटर्न को is one which has range known as Saturn ring, which has ring known as Saturn ring, ठीक है। चलिए, which one of the following is known as morning star, तो वेनस को मॉर्निंग स्टार कहते हैं, क्लियर है। Existence of human life on Venus is highly improbable, improbable मतलब इम्पॉसिबल लिखना है। Venus has an extremely high temperature of high level of carbon dioxide in its atmosphere. देखिए ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और ये सपोर्ट भी कर रहा है, ठीक है, तो आंसर हमारा ये हो जाएगा। बहुत ज़्यादा तो मैंने इसमें बता दिया है। The planet which is called twin sister of the earth is Venus. Mercury and earth की ट्विन सिस्टर वेनस को कहते हैं। वेनस जो है वो ब्राइटेस्ट प्लैनेट है, मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार इसको भी कहते हैं। Spacecraft Magellan was sent to, कहाँ भेजा गया था? वेनस में भेजा गया था, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे अपना प्यारा अर्थ, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से अर्थ का। Who amongst the following was the first to state that earth was spherical? Earth spherical है, ये कहा गया था एरिस्टोटल के द्वारा, ठीक है। एरिस्टोटल 384 से लेके 322 BC में एक ग्रीक फिलोसफर थे और एक साइंटिस्ट थे, ठीक है। अब देखिए इतना डिटेल दे रखा है in chapter 12, 14 and this and that, अब जरूरत नहीं है हमारा। उनका एक बुक था ऑन the heavens, उन्होंने डिस्क्राइब किया था अर्थ को as a spherical body, spherical body, ठीक है। यह बुक जो था वो ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश में बाय JL stock, एक जियोग्राफर एंड फिलोसफर थे। Ptolemy belong to the first century, Strabo to the second century and Copernicus to the 15th to 16th century, ठीक है।
तो एरिस्टोटल की बात कर लें तो पहले फिलोसफर थे जो आर्ग्यू किए थे कि अर्थ जो है वो स्फेरिकल शेप का है। In the form of the organism the scientific name of the earth is green planet, ठीक है। The diameter of the earth is, एक जगह मैंने आपको डायमीटर 6400 किलोमीटर बता दिया, ठीक है, वो मैंने रेडियस बता दिया। टोटल डायमीटर है 12,800 किलोमीटर एंड then radius निकालेंगे बाई 2 कर देंगे 6400 किलोमीटर, ठीक है। चलिए अगर हम लोग देख लेते हैं, कह रहा है moving from one place on earth to another place of high altitude the weight of an object decreases, ठीक है। तो जिस तरीके से आप हाइट पे जाओगे ना, एल्टीट्यूड पे, तो वेट ऑफ the decrease जो होता है, वेट ऑफ the object जो होता है ना वो इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। प्रेशर बढ़ जाता है तो वेट इंक्रीज हो जाता है, ना कि डिक्रीज हो जाता है। तो ये ऑप्शन तो रॉन्ग, ये तो रॉन्ग हो गया। Earth is not a perfect sphere, spheroid है, कंप्लीट स्फेयर नहीं है, तो ये भी ये करेक्ट है। तो A is false, R is true, ठीक है। बेसिकली क्या होता है, जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है जनरेट जो करता है अर्थ का एक्सिस रोटेशन, वो मैक्सिमम होता है इक्वेटर पे, क्योंकि आप देखो mv² by r, radius जितना कम होगा, डिस्टेंस जितना कम होगा सेंटर से, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उतना ज्यादा होगा। तो जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है अर्थ के एक्सिस रोटेशन की वजह से मैक्सिमम होता है इक्वेटर पे, इक्वेटर पे मैक्सिमम होता है। इस रिजल्ट में क्या होता है, वेट किसी भी ऑब्जेक्ट का मिनिमम हो जाता है इक्वेटर पे और मैक्सिमम हो जाता है पोल पे, याद रखिएगा। अब देखिए अर्थ की जो शेप है वो क्या है, इस तरीके की है। अब कंप्लीट उसको स्फेयर नहीं कर सकते, स्फेरॉइड होता है, हल्का सा पोल पे धंसा होगा, इक्वेटर पे दूरी होगी ज्यादा, ठीक है। तो ये कम हो जाएगा, पोल पे डिस्टेंस कम हो जाता है, जिसकी वजह से सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बढ़ जाता है ज्यादा, इक्वेटर पे कम हो जाता है, ठीक है, ठीक है। तो अब जैसे जैसे एल्टीट्यूड बढ़ता है तो स्टेटमेंट ए तो हमारा फॉल्स हो गया, क्योंकि एल्टीट्यूड बढ़ने से प्रेशर बढ़ जाता है। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन कर रहा है, unlike the fluid core of the earth the core of the moon is, ठीक है। तो अब मून का कोर पूछ रहा है तो वो विस्कस फ्लूइड है, ठीक है। A chemical element found in abundance in the earth's crust, earth की क्रस्ट में जो केमिकल एलिमेंट है जो सबसे ज्यादा अबंडेंस में पाया जाता है वो है आपको ऑक्सीजन। अर्थ की क्रस्ट की बात हो रही है, एनवायरनमेंट की बात नहीं हो रही, याद रखिएगा, अर्थ के क्रस्ट की बात हो रही है, ठीक है। अब देखिए ऑक्सीजन एक केमिकल एलिमेंट है जो कि बहुत ही अबंडेंस में पाया जाता है अर्थ के क्रस्ट में। बहुत सारे एलिमेंट होते हैं, जैसे ऑक्सीजन हमेशा याद रखिएगा ओ शाई, ठीक है, फिर AlFe iron और एल्यूमिनियम, ठीक है। तो ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा होता है 46.60%, फिर सिलिकॉन होता है 27.72%, फिर एल्यूमिनियम होता है 8.13%, आयरन होता है फिर 5%, फिर calcium, sodium, potassium and magnesium होता है। तो आप ये चार याद रख लेना, सही रहेगा। Time taken by light emitted from sun to reach earth is, तो ये लगभग 8 मिनट होता है। रेडिएशन फ्रॉम the सन, जिसको हम लोग कहते हैं सनलाइट मिक्सचर होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का। सनलाइट को लगभग 8 मिनट लगता है, 8 मिनट 19 सेकंड लगता है to travel from the sun to the earth. ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी होता है वो ट्रैवल करता है with speed of 186,000 miles per second. So the closest answer given is 8 minute. कह रहा है which one of the following stars is nearest to the earth. Earth का नियरेस्ट स्टार कौन है? तो बिल्कुल सन है। Sun is the nearest star to the earth. चलिए, which of the following planet is nearest to the earth? तो आपको क्या होगा? मर्क्यूरी, वेनस, अर्थ, मार्स। तो वहां आंसर हमारा मार्स हो जाएगा, मार्स ज्यादा नजदीक है, ठीक है। चलिए, the planet nearest to the earth is Venus. यहाँ पे वेनस हो जाएगा। देखिए इस ऑप्शन में अगर हम देखते हैं यहाँ वेनस दे रखा है, नहीं दे रखा है। वेनस ज्यादा नजदीक है अर्थ के, फिर मार्स है, तो याद रखिएगा। In completing one revolution of the sun, earth takes approximately 365.25 days, ये ध्यान रखिएगा, टू बी वेरी प्रिसाइज, ठीक है, 365.25 दिन। चलिए, at which average speed the earth revolves around the sun, तो उसकी एवरेज स्पीड क्या है? 30 किलोमीटर पर सेकेंड है। तो अर्थ की रिवॉल्यूशन अगर हम लोग बात करें सन के अराउंड, तो आपको एवरेज स्पीड देखने को मिलेगी 30 किलोमीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब देखिए सबसे ज़्यादा किसकी स्पीड है, तो आप देख सकते हो मर्क्यूरी की स्पीड सबसे ज़्यादा है, ठीक है। सबसे कम किसकी स्पीड है, तो नेपट्यून की सबसे कम है। आप बता सकते हो क्यों? क्योंकि बिगेस्ट और स्मॉलेस्ट की बात हो रही है, डायमीटर पे डिपेंड करेगा ना, mv² by r, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है approximately how much distance per minute does earth covers for while revolving. Revolve करते वक्त अर्थ जो है वो कितना डिस्टेंस कवर करता है एक मिनट में, ठीक है। देखिए अर्थ का अगर इक्वेटोरियल पैरामीटर की बात करें तो 40,090 किलोमीटर है लगभग। जो डिस्टेंस कवर करता है अर्थ के द्वारा 24 आवर में, ये आपको बेसिकली क्या होता है 40,090.28 kilometre per 24 hour, that is 1670 kilometre एक घंटे में वो अपने एक्सिस पे रिवॉल्व करता है, ठीक है, रिवॉल्विंग स्पीड है। अब इस कैलकुलेशन से अगर आप देखोगे तो 1670 किलोमीटर पर आवर जाता है, ठीक है। तो अगर आप इसको पर मिनट में कन्वर्ट करोगे तो लगभग, अभी देखो मैं इसकी कैलकुलेशन करने नहीं बैठूंगा यहाँ पे, टाइम वेस्ट होगा, 27.8 किलोमीटर पर मिनट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे कंट्रोल्ड नहीं है, तो फिर आंसर हमारा क्वेश्चन एलिमिनेट किया गया है। कह रहा है equatorial circumference of earth is nearly, earth का जो इक्वेटोरियल सर्कमफेरेंस है ना वो आपको लगभग 40,000 किलोमीटर के आसपास है। इक्वेटोरियल सर्कमफेरेंस का मतलब क्या हुआ, पूरे इक्वेटर पे आप एक बार इस तरीके से पूरा का पूरा टर्न कर लो, एक रिबन लेके या फिर एक थ्रेड लेके, और उसकी लेंथ को मेजर कर लो, ठीक है। 40,000 किलोमीटर अप्रॉक्स होता है, नियरली 40,090 किलोमीटर होगा। चलिए, earth axis tilted at the angle of, बहुत ही आसान क्वेश्चन, 23.5, 23.5 डिग्री।
अर्थ का जो एंगल है वो 23.5 डिग्री है उसके एक्सिस पे। बेसिकली आप लोग जो बनाते हो वो इस तरीके से बनाने की कोशिश करोगे, ठीक है, लेकिन अगर अर्थ के जियोग्राफी और जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर पे बात करेंगे तो इस तरीके से हल्का टिल्टेड होगा, ठीक है। तो अर्थ की अगर टिल्टिंग एंगल की बात करें तो 23 डिग्री हाफ मिनट, 23.5 डिग्री मान लो अपने एक्सिस से रोटेटेड है, टिल्ट है। बेसिकली अपने एक्सिस पे ही रोटेट होती है। उसकी जो स्पीड होती है अप्रॉक्सीमेटली 1000 माइल पर आवर होती है उसके टिल्ट की वजह से। अर्थ जो है लगभग 24 घंटे लेती है एक रोटेशन को कंप्लीट करने में अपने एक्सिस पे। तो आंसर हमारा हो जाएगा ए। कह रहा था earth's axis of rotation polar axis is always inclined at an angle of, same question, 23.5 होता है, ठीक है, तो 23.5 हो जाएगा। अब कह रहा है consider the following statement. Statement देखिए, करेक्ट स्टेटमेंट खोजना है आपको। कह रहा है the axis of earth's magnetic field is inclined at 23.5 degree to the geographical axis of the earth. ठीक है, आप आराम से देखिए, यहाँ पे अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहा है, ठीक है, पोलर एक्सिस की बात नहीं कर रहा, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहा है और कह रहा है कि 23.5 डिग्री टिल्टेड होता है, इंक्लाइंड होता है अपने जियोग्राफिकल एक्सिस से। ठीक है, चलिए इसको कंसिडर करते हैं। सेकंड पॉइंट होगा the earth's magnetic pole. The earth's magnetic pole in the northern hemisphere is located on the peninsula in northern Canada. तो अर्थ का मैग्नेटिक पोल होता है वो नदर्न हेमिस्फीयर में लोकेटेड है और वो भी कहाँ पे है, नदर्न कनाडा में। ठीक है, तो ये गलत है क्योंकि जो अर्थ का मैग्नेटिक पोल है ना वो अर्थ के नदर्न हेमिस्फीयर में तो लोकेटेड है, लेकिन वो आपको सिचुएटेड है क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड पे, ये भी ध्यान होना चाहिएगा। ठीक है, कनाडा में नहीं, क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड पे। तो सेकंड ऑप्शन हमारा रॉन्ग हो गया, तो सेकंड यहाँ से एलिमिनेट कर लो, ये एलिमिनेट कर लो, आंसर हमारा 3 हो जाएगा। थर्ड कह रहा है earth's magnetic equator pass through Thumba in South India. बिल्कुल, अर्थ का जो मैग्नेटिक इक्वेटर है वो थुम्बा से पास होता है हमारे साउथ इंडिया में। तो तीसरा एब्सोल्युटली करेक्ट है। अगर हम लोग axis of magnetic field of earth बोले तो वो डिफरेंट होता है डिफरेंट प्लेसेस पे, क्योंकि बात कर रहा है अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के एक्सिस के, ना कि अर्थ के पोलर एक्सिस को। तो याद रखिएगा मैग्नेटिक फील्ड का एक्सिस होता है वो अलग अलग जगह पे अलग अलग आपको देखने को मिलेगा, हर हमेशा वो 23.5 डिग्री आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए अब एक चीज़ और समझ लेते हैं कि आखिर Thumba equatorial rocket launching station जो TERLS है उसको क्यों वहाँ पे लाया गया है। क्योंकि थुम्बा जो है ना वो एक आइडियल लोकेशन है सैटेलाइट लॉन्चिंग का, क्योंकि इसकी जो प्रॉक्सिमिटी है ना वो जियोमेट्रिक इक्वेटर से के आसपास है। जियोमेट्रिकल इक्वेटर जो है उसके आसपास प्रॉक्सिमिटी होने की वजह से कम इश्यूज होता है कि आप आराम से किसी सैटेलाइट को, रॉकेट को लॉन्च कर सकते हो, इसीलिए थुम्बा को रखा गया है as a launching pad station.
Let's move to the next question. कह रहा है consider the following statement, the earth magnetic field has reversed every few hundred thousand years. Earth का मैग्नेटिक फील्ड हर 1000 ईयर में रिवर्स होता है। बिल्कुल यूरोपियन स्पेस एजेंसी की माने हम लोग तो अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड होता है वो फ्लिप कर सकता है, इजीली फ्लिप कर सकता है। कभी कभी क्या होता है, मोल्टन कोर जो होता है ना वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। मान लीजिए ये है, एक नॉर्थ साइड हो गया, एक साउथ साइड हो गया। अगर मान लीजिए अर्थ इस तरीके से रोटेट हो रहा है या फिर अर्थ रिवॉल्व हो रहा है, तो क्या होगा, अगर आप एक बॉटल में पानी भर के बॉटल को अगर सेक कीजिएगा तो जो फ्लूइड नीचे है वो ऊपर की तरफ मूव कर सकता है, उसकी पोलर एक्सिस चेंज हो सकती है, रिवर्स हो सकती है। तो जब नॉर्थ से साउथ की तरफ इंक्लाइंड था तो बाहर में क्या होगा, magnetic lines of forces north से साउथ जा रहा है, outside the magnet it will be from north to south, और अंदर की बात कर लेंगे तो साउथ से नॉर्थ आएगा, मतलब ये डायरेक्शन होगा, ठीक है। लेकिन अगर यही रिवर्सल हो जाए तो नॉर्थ इधर बन जाएगा, साउथ इधर बन जाएगा आर्बिट्रेरी कंडीशन में, तो फिर मेरा ये डायरेक्शन इस साइड में हो जाएगा। तो आप इसे कह सकते हो कि अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो रिवर्स होता है हर एक 100,000 ईयर से। ईयर्स को आप ज़्यादा ध्यान न मत करो, लेकिन रिवर्सल पॉसिबल है। तो हमारा ऑप्शन ए तो एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। सेकंड कह रहा था when the earth was created more than 4000 million year ago there was 54% oxygen and no CO2। देखिए अर्थ जो बना है ना वो अप्रोक्सीमेटली 5 बिलियन ईयर ओल्ड है, 4000 मिलियन ईयर ओल्ड नहीं, 5 बिलियन ईयर ओल्ड है, ठीक है। अगर हम लोग अर्लियर एनवायरनमेंट की बात करें तो फ्री ऑक्सीजन एब्सेंट था हमारे अर्थ पे, तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। फर्स्ट एंड सेकंड, तो आपको सेकंड ऑप्शन रॉन्ग हो गया, तो सेकंड रॉन्ग, सेकंड रॉन्ग, तो आंसर हमारा ये दोनों में से हो सकता है। फर्स्ट करेक्ट है, तीसरा देख लेते हैं। कह रहा है when living organism originated they modified the early atmosphere of the life. देखिए जब भी बात हो ना कि कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म ओरिजिनेशन होता है हाइड्रोस्फीयर में, एटमॉस्फेयर में, एक्वेटिक एनिमल जैसे कि अलगे हो गई या वो एग्जिस्टेंस में आती है, वो एज ए ऑटोट्रॉप्स वो अपने फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को अगर आप स्टार्ट करोगे या फिर ट्रीज आ जाती है तो वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को स्टार्ट करेगी, उससे क्या होता है, एटमॉस्फेयर में फ्री ऑक्सीजन का रिलीज होता है। एटमॉस्फेयर में फ्री ऑक्सीजन का रिलीज जो होता है वो अपर लेयर के एटमॉस्फेयर में फ्री ऑक्सीजन के कंटेंट को बढ़ाता है। फ्री ऑक्सीजन के कंटेंट को बढ़ाता है, इसके कारण क्या होता है, आपको फ्री ऑक्सीजन मिल रहा है, ओजोन लेयर का फॉर्मेशन भी हो रहा है, ओजोन डिप्लीशन को री इंस्टेट भी किया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें का इंपॉर्टेंस है, तो आप ध्यान रखिएगा इन्वायरमेंट के कंसर्न से। तो हमारा आंसर सी हो जाएगा इसका। Consider the following statement, select the correct answer and the code given below. Code select करना है। कह रहा है the northern end of the earth axis called north pole. जो नॉर्थ का एंड है अर्थ के एक्सिस का वो आपको नॉर्थ पोल है, ठीक है, बिल्कुल स्टेटमेंट करेक्ट है, इसमें कोई इशू नहीं है। सेकंड कह रहा है 45 degree latitude is half of the length of the equator. 45 degree जो लैटिट्यूड है क्या वो हाफ है? जो 45 डिग्री लैटिट्यूड है ना वो middle of the equator and poles. देखिए बेसिकली क्या होता है, अब देखिए सेकंड ऑप्शन को हम लोग एक तरीके से देखते हैं। कह रहा है कि मान लो ये अर्थ है, ठीक है, ये इसका इक्वेटोरियल लाइन हो गया और ये इसका 45 डिग्री लाइन हो गया मान लीजिए। ये आप खुद देख के बताओ, इस लेंथ में और इस लेंथ में आपको फ़र्क नहीं दिख रहा है? हाँ बिल्कुल दिख रहा है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो ऐसे करेक्ट था, नदर्न एंड जो होता है अर्थ के एक्सिस पे उसको हम लोग नॉर्थ पोल कहते हैं, एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट। सेकंड कह रहा है 45 डिग्री पे जो लैटिट्यूड होता है ना वो हाफ होता है लेंथ के इक्वेटर के। तो अगर 45 डिग्री के लेंथ पे जाओगे, ठीक है, तो वो आपको लगभग 28,343 किलोमीटर का आपको वो लाइन दिखेगा। अगर हम लोग इक्वेटर के बेल्ट में बात करें तो लगभग आपको 40,000 किलोमीटर का दिखेगा। तो इक्वेटोरियल बेल्ट पे जो लाइन होगा वो ज़्यादा होता है as compare to 45 degree, 30 degree, 40, 45 degree, 90 degree, ठीक है। लेकिन लेंथ की बात करें एग्जैक्टली हाफ तो हो नहीं रहा है, मतलब आपको 28,000 किलोमीटर का लेंथ यहाँ देखने को मिल रहा है, 40,000 किलोमीटर का अप्रॉक्स यहाँ देखने को मिल रहा है, तो कहाँ से फ़र्क सेम होगा? हाफ तो है नहीं, तो दूसरा ऑप्शन तो ऐसे एलिमिनेट हो गया। थर्ड कह रहा है there is parallelism of the earth's axis, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट एब्सोल्युटली करेक्ट स्टेटमेंट है, अर्थ के एक्सिस से पैरेललिज्म होता है। फोर्थ कह रहा है the earth's speed of revolution is faster in aphelion position. Aphelion perihelion दो पोजीशन होता है, ठीक है। तो अर्थ का जो स्पीड होता है रिवॉल्यूशन का वो फास्टर होता है एपीहेलियन में, नो, पेरिहेलियन में ज़्यादा फास्टर होगा, जब नज़दीक होगा सन के तो ज़्यादा फास्टर होगा एज कंपेयर टू एपीहेलियन। तो हमारा फोर भी रॉन्ग है, फोर रॉन्ग है। फिर हमारा 1 एंड थर्ड सेकंड रॉन्ग है, सेकंड रॉन्ग वाला एलिमिनेट कर दो, 1 एंड थर्ड हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, ठीक है। अब देखिए पैरेललिज्म की बात कर लेते हैं। अर्थ का एक्सिस का मतलब क्या होता है कि अर्थ जो होता है वो रिवॉल्व करता है सन के अराउंड। अर्थ का जो एक्सिस होता है वो पैरेलल ही रह जाएगा अपने प्रीवियस पोजीशन पे। अर्थ जो होता है वो अपने एक्सिस पे रिवॉल्व करता है और वो जो उसका ओरिजिनल एक्सिस है ना वो अपने प्रीवियस पोजीशन से पैरेलल हो जाएगा। Absolutely correct statement, there is no issue in that. Aphelion की बात करें वो 4 जुलाई को होता है, जब डिस्टेंस ऑफ the सन और अर्थ जो होता है वो मैक्सिमम होता है, ठीक है। जब मैक्सिमम होगा जिसकी वजह से क्या होगा, तो क्रूजिंग स्पीड जो अर्थ होगा वो खुद पे खुद स्लो हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा था the cause of day and night is, day and night का रीजन क्या है, rotation of earth on its axis लगभग 24 घंटा लेगा आपको। कह रहा who among the following was the first to explain that the rotation of the earth on its own axis account for the daily rising of setting of the sun. तो डेली जो सन सेट हो रहा है, राइज हो रहा है, वो जो अर्थ के अपने एक्सिस पे रोटेशन है, इसको सबसे पहली बार किसने कहा था? इसको कहा गया था आर्यभट्टा जी के द्वारा। आर्यभट्टा जो थे वो फर्स्ट थे, उन्होंने एक्सप्लेन किया कि रोटेशन ऑफ the earth जो होती है उनके एक्सिस पे वो अकाउंट करती है डेली जो राइज होता है और सेटल होता है सन का। उनका जो वर्क है जो कंपाइल्ड है आपको आर्य सिद्धांत में, सिद्धांत में, आर्य सिद्धांत भास्करा में उन्होंने देखिए बेसिकली उन्होंने यही बताया कि जो भी उनका फिलॉसफी था ना, उसमें उन्होंने कमेंट्रीज को ऐड किया ब्रह्मा सूत्र पे एंड शंकराज डॉक्ट्रिन्स पे माया के। वराहमिहिरा का एक नोटेबल वर्क है इंक्लूड बृहत संहिता, पंच सिद्धांतिका, ये सारा इनके बारे में डिस्क्रिप्शन है। बट लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कि आर्यभट्ट जो है उन्होंने ये पॉइंट को दिया था, मेंशन किया था। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है when the length of day and night is equal the sun rays falls perpendicular at. जब आपको दिन और रात दोनों एक जैसा हो तो आपको बताना है कि सन रेज परपेंडिकुलरली कहाँ पे फॉल करेगी। देखिए सन रेज फॉल करती है परपेंडिकुलर इक्वेटर पे दो बार एक साल में, एक होता है 21 मार्च, एक होता है 23 मार्च। इस डेट पे क्या होता है, डे एंड नाइट इक्वल हो जाता है। तो जो बेसिकली इक्वेटर पे दो बार इक्वल डे पे परपेंडिकुलर फॉल करता है वो कौन सा, 21 मार्च है और 23 मार्च मैंने कह दिया 23 सितंबर है, ठीक है। इस डेट पे क्या होता है, डे एंड नाइट जो होता है वो इक्वल हो जाता है 12-12 घंटे का बोथ हेमिस्फेयर में। तो ये जो सिचुएशन है जहाँ पे लेंथ डे और नाइट होता है वहाँ पे equal sun rays fall perpendicularly at the equator. Question number 23 कह रहा है seasonal changes are caused by which one of the following characteristic of earth's motion. Earth के मोशन से एक तो रिवॉल्यूशन भी होगा, रिवॉल्यूशन सन के राउंड तो हो ही रहा है, मतलब ये जो हमारा प्यारा अर्थ है वो रिवॉल्व तो कर ही रहा है, ठीक है, और वो अपने एक्सिस पे जो टिल्ट है ना वो भी एक बहुत बड़ा रीज़न है, वो भी एक बहुत बड़ा कैरेक्टरिस्टिक है सीजनल चेंजेस का। जो 23 डिग्री जो अपने एक्सिस पे वो रोटेट होता है, 23 डिग्री पे जो इंक्लाइंड है और ये रोटेट होता है, ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है। रोटेशन जो होता है वो आपको वेस्ट टू ईस्ट होता है, ठीक है। अब एक चीज़ समझिए, जो सीजनल चेंजेस की बात कर ले, अर्थ का जो एक्सियल टिल्ट होता है 23.5 डिग्री और अर्थ के रिवॉल्यूशन जो होता है सन के राउंड जो रिवॉल्यूशन होता है वो भी एक बहुत बड़ा कारण होता है, ठीक है, क्योंकि जो डिस्टेंस होता है पेरिहेलियन एपीहेलियन कंडीशंस बनता है, या फिर जो डिस्टेंस होता है वैरी करता है। आप सन के पास गए, ठीक है, विंटर समर आ गया, फिर आप सन से दूर जाने लगे, थोड़ा विंटर हो गया, एक साइड वेरिएबिलिटी चेंज हुआ, दूसरी साइड वेरिएबिलिटी चेंज हुआ, सीजनल वेरिएशन जो हो रहा है वो डायरेक्टली ये दोनों पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो हमारा आंसर दोनों हो जाएगा A and B. What causes the change of season, season को चेंज होने का रीजन क्या है? सिंपल सी बात है, अर्थ का revolution and inclination of its axis. तो आंसर हमारा सी हो जाएगा। अब देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है consider the special point of earth surface. Example एक दिल्ली सिटी को मान लो, उसका टेम्परेचर है नून में लगभग 12 ओ क्लॉक पे हायर होगा in summer in comparison to winter. सीधी सी बात है, आखिर क्यों होगा? विंटर में क्या होता है, सन रे जो फॉल करता है अर्थ पे वो बेंड होता है अर्थ के सरफेस पे समर के कंपैरिजन में ज़्यादा। समझ रहे हो आप? जैसे मान लो ये अर्थ है, ठीक है, अब एक बात मान लो ये पोजीशन है हमारे प्यारा भारत का, सन इधर है, ये इसकी पोजीशन यहाँ पे है, सनरेज पड़ रहा है, तो जब भी विंटर की बात आएगी ना, तो ये लोकेशन ऐसा बेंड होगा जो सन का इंक्लिनेशन इतना कम होगा कि यहाँ पे आपको टेम्परेचर कम फील होगा। तो आंसर यहाँ बी हो जाएगा। देखिए ईयर में बात करें 21 मार्च और 23 सितंबर को सन रे परपेंडिकुलर फॉल करता है अर्थ के इक्वेटर पे। अब हम लोग 21 मार्च से लेकर 23 सितंबर की बात करें, सन जो होता है वो इक्वेटर और टीओसी के बीच में घूमते रहता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इक्वेटर के बीच में ही लाई करता है। इस बीच में क्या होता है, समर सीजन आता है नॉर्थ हेमिस्फीयर में, विंटर आता है साउथ हेमिस्फीयर में। तो जो सनरेज फॉल करता है ना वो एस्क्यू पोजीशन में होता है सदर्न हेमिस्फीयर में, नदर्न के केस में नदर्न से ज़्यादा सदर्न में अस्क्यू होता है। जैसे मान लो यही अगर इसी अर्थ को मैं ले जाकर के यहाँ रख दूँ, आप देखो उसकी पोजीशन, ये सन की, तो यहाँ पे क्या हो गया, नॉर्थ नज़दीक आ गया, साउथ दूर हो गया ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, साउथ नज़दीक हो गया, नॉर्थ दूर हो गया। फर्क देख सकते हो, एक एक्सियल पोजीशन यहाँ भी हो जाएगा, एक एक्सियल पोजीशन यहाँ भी हो जाएगा। समझ रहे हो जो पोजीशन होती है अर्थ की वो कैसे डिसाइड करती है सीजनल वेरिएशंस को। ठीक है, चलिए अब कह रहा है if the distance between sun and earth is reduced by quarter, अगर आप सन और अर्थ के बीच के डिस्टेंस को घटा के 1/4 कर दो, ठीक है, तो किसकी प्रोबेबिलिटी है कि ये बढ़ जाएगी? ठीक है, देखिए किसकी प्रोबेबिलिटी है कि इंक्रीज कर जाएगी। Earth would fall into sun, ये कोई स्टार तो है नहीं जो अर्थ पे फॉल कर जाएगी। अगर हम लोग एक क्वार्टर डिस्टेंस को कम करते हैं तो जो अर्थ का ऑर्बिट है जो सन के अराउंड रिवॉल्व कर रहा है वो छोटा हो जाएगा, बिल्कुल नज़दीक आ जाएगा, छोटा हो जाएगा ऑर्बिट। कोई एक बंदा अगर मान लीजिए इसके पीछे चल रहा है, कोई यहाँ चल रहा है, कोई यहाँ चल रहा है, कोई यहाँ चल रहा है, ये नज़दीक है, इसका जो ऑर्बिट है वो छोटा है, ये दूर है उससे ज़्यादा बड़ा ऑर्बिट हो गया, ये सबसे बड़ा हो गया। तो जितना नज़दीक आप जाओगे ऑर्बिट उतना छोटा होगा, ऑर्बिट जितना छोटा होगा, ऑर्बिट पे जो रिवॉल्यूशन होता है उससे क्या फ़र्क पड़ता है, उससे हमारा ईयर वेरिएशन होता है, 365 दिन जल्दी आएगा तो हमारा डे पूरा ईयर छोटा हो जाएगा। इससे क्या होगा, ईयर का ड्यूरेशन घट जाएगा। और इससे क्या होगा, अगर ईयर का ड्यूरेशन घट जाएगा तो क्यों घट रहा है, क्योंकि अर्थ के रिवॉल्यूशन का स्पीड बढ़ जा रहा है। ठीक है, अब यहाँ इंक्रीज पूछा था, स्पीड देना चाहिए था, नहीं दिया तो आंसर सी मारो, आगे बढ़ो। कह रहा है the possibility of a desert on earth is more, किस लैटिट्यूड पे आपको अर्थ की पे डेजर्ट देखने को मिलेगा। देखो लैटिट्यूडनल डिफरेंसेस जो है ना, लैटिट्यूडनल एंगल्स जो हैं, एंगुलर डिस्टेंस जो है ना, वो आपको सन के प्रेजेंस का बात बताता है। देखो जैसे इक्वेटोरियल बेल्ट हो गया ना, उसमें सन ट्वाइस क्रॉस करेगा, दो बार क्रॉस करेगा, ज़्यादा समय बिताएगा। जो जितना ज़्यादा समय बिताएगा सन के साथ वो उतना सोलर इंसोलेशन वहाँ ज़्यादा होगा।
सोलर इंसोलेशन ज़्यादा होगा तो आपको वहाँ की वेजिटेशन अच्छी देखने को मिलेगी, वहाँ पे रेनफॉल ज़्यादा होगा, वहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होंगे, और कहीं कहीं सोलर इंसोलेशन इतना ज़्यादा होगा कि वो लैंड को ड्राई कर देगा, एरिड कर देगा। समझ रहे हो? तो डेजर्ट क्लाइमेट जिसको हम लोग कहते हैं एरिड क्लाइमेट भी, वो परफेक्ट क्लाइमेट है किसी भी डेजर्ट का। बेसिकली ये ट्रॉपिकल बेल्ट में आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपको 15 डिग्री से लेकर 30 डिग्री लैटिट्यूड में फैला हुआ मिलता है। तो डेजर्ट की बात करें तो लगभग चार ऐसे मेन ज्योग्राफिकल सिचुएशन है जहाँ पे ये डेजर्ट का फॉर्मेशन हो सकता है। या तो हाई प्रेशर ले आओ 30 डिग्री लैटिट्यूड के पास, वहाँ पे आपको बनेगा सहारा और ऑस्ट्रेलिया का डेजर्ट इसमें फॉल करता है। वेस्टर्न कोस्टल साइड की बात कर लें, कॉन्टिनेंट जहाँ पे 20 से 30 डिग्री लैटिट्यूड पे हम जाएंगे, Arizona desert, Mexican desert, Atacama desert, Namibian desert, ये सब आपको देखने को मिल जाएगा। एक होता है डेथ वैली नॉर्थ अमेरिका वाला, पेंटागोनियन डेजर्ट या फिर पेटागोनियन डेजर्ट पढ़िए, अर्जेंटीना वाली, पेरुवियन डेजर्ट, पेरुवियन पढ़िए, ये सब आपको मिलेगा माउंटेन रेंज शैडो रीजन में। अब देखिए, एक तो टेम्परेचर हो गया, जैसे मान लो ये इंडिया का पार्ट हो गया, ये वेस्टर्न घाट हो गया, वेस्टर्न घाट थोड़ा ऊंचा है और इससे इंक्लिनेशन इस तरीके से है। अब क्या होता है, जैसे यहाँ पर से विंड आई, यहाँ से कोलाइड करके यहाँ पर रेनफॉल करा दी, बहुत तगड़ा रेनफॉल, ये वाला एरिया पूरा हिल स्टेशन बन गया, मस्त रेनफॉल हो रही है बहुत तगड़े वाली। यहाँ 1200 मान लीजिए mm की रेनफॉल हो रही है, 12 सेंटीमीटर की रेनफॉल हो रही है। अब आप इस साइड चले जाओ, पुणे वाले एरिया के साइड, इसके जस्ट कोने वाले में ये जो अप साइड हेवल्स था ये इसको ब्लॉक कर दिया, इधर रेनफॉल हुआ नहीं, इधर कितना हुआ, इधर 120 हो रहा है, 80 रेनफॉल हो रहा है। आप समझ रहे हो, यहाँ भी डेजर्ट का क्रिएशन हो सकता है, जहाँ पे रेनफॉल जो माउंटेनस रेन शैडो रीजन है ना, उसकी वजह से भी माउंटेन, उसकी वजह से भी डेजर्ट्स का फॉर्मेशन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। ठीक है, फोर्थ कंडीशन क्या हो सकता है, the desert जो होगा वो आपको कुछ मिड पार्ट ऑफ कॉन्टिनेंट में सिचुएटेड है, जैसे ह्यूमिड एयर, जैसे गोबी डेजर्ट हो गया, चाइना एंड मंगोलिया वाले बॉर्डर पे है। Australian desert and Great Basin desert जो है वो भी इस ग्रुप में आते हैं। वैसे डेजर्ट जो किसी भी कॉन्टिनेंट के मिड पार्ट में सिचुएटेड है, जो कि ह्यूमिड एयर से काफ़ी दूर है। ठीक है, चलिए तो आंसर इसका हो जाएगा, मैंने आपको ऑलरेडी बताया 15 से 30, तो 23 डिग्री मान लो। क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है, the artificial satellites are always launched from the earth in the eastward direction. जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट है वो आप उसको आप लॉन्च करते हो हमेशा अर्थ के ईस्टवर्ड डायरेक्शन में। देखिए ये तो सच है, ये मान सकते हो कि जो भी सैटेलाइट्स होते हैं ना, जो लॉन्च होते हैं वो इस डायरेक्शन में लॉन्च होते हैं अर्थ से, क्योंकि सैटेलाइट्स जो होते हैं वो उनको मोमेंटम मिलता है, लेकिन हर एक सैटेलाइट के लिए ये वैलिड नहीं होता है। ठीक है, सैटेलाइट हर सैटेलाइट के लिए वैलिड नहीं होता। तो पहला ऑप्शन तो आपका रॉन्ग हो गया, आप इसको प्रिसाइजली नहीं कह सकते हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ऑलवेज लिख रखा है, इस कीवर्ड को पकड़ना है आपको। सेकंड कह रहा है the earth rotates from west to east so the satellite attains the escape velocity. देखिए सैटेलाइट जो होता है वो ऑलवेज लॉन्च किया जाता है नॉर्थ टू साउथ में, ठीक है। तो आप एक चीज़ समझिए, और जो अर्थ की जो रोटेशन है ना वो वेस्ट टू ईस्ट है, जिसकी वजह से सैटेलाइट को एस्केप वेलोसिटी, एस्केप वेलोसिटी ऐसी वेलोसिटी होती है, वैसी वेलोसिटी जहां से एस्केप की एटमॉस्फेयर को वो आराम से ईजिली लीव कर दे, स्पेस में पहुंचे। तो ये रीजंस करेक्ट है, असर्शन रॉन्ग है, तो आंसर हमारा डी हो जाएगा। अब कह रहा है एक बॉल को आपने फेंका outside from an artificial satellite जो कि अर्थ पे रिवॉल्व कर रहा है, तो क्या होगा, ठीक है। तो वो जो बॉल होगा ना वो अर्थ के अराउंड ही रिवॉल्व करेगा सेम ऑर्बिट में with the same time period as satellite. कोई भी ऑब्जेक्ट जिसको आप फेंकोगे आर्टिफिशियल सैटेलाइट से, वो आपको बिहेव करेगा एज ए सैटेलाइट, ठीक है। 30 कह रहा है the structure of planet earth below the mantle and the core is mainly made up of which of the following. Below the mantle and core, ठीक है, मेंटल एंड कोर के नीचे बेसिकली किसी से बना होता है, तो ये आयरन का होता है। देखिए आउटर कोर और इनर कोर होता है मेंटल के स्ट्रक्चर ऑफ the earth में। आउटर कोर जो होता है वो लगभग 2260 किलोमीटर थिक होता है और मोस्टली कंपोज होता है लिक्विड आयरन एंड निकल का। जो इनर कोर होता है वो हॉट डेंस बॉल होता है, मोस्टली आयरन का होता है। उसकी रेडियस जो होती है वो लगभग 1220 किलोमीटर और टेम्परेचर 5200 किलोमीटर 5200 डिग्री सेल्सियस होती है। अब देखो इसमें मैं कुछ बता सकता हूँ नीफे, फिर उसके बाद फिर जो भी कंडीशन है सारे, बट उसमें हर क्वेश्चन में अगर मैं 2 मिनट एक्स्ट्रा लेता हूँ तो आप समझ लो यहाँ मुझे कम से कम 1000 क्वेश्चन करने हैं या 2000 करने हैं या 5000 करने हैं, तो इतना समय मैं वेस्ट नहीं कर सकता हूँ। जो एक्सप्लेनेशन दे रखा है वहाँ अगर कुछ गलत है तो मैं बताऊँगा, अदरवाइज जो एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ वो मोर देन सफिशियंट होगा आपको हर एक क्वेश्चन के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा था world earth day celebrated on, तो ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है हर ईयर में। बेसिकली ये एक बर्थ एनिवर्सरी को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। मॉडर्न एनवायरमेंटल मूवमेंट हुआ था जो 1970 में, उसके एव पे फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था 1970 में ही। When is the international earth day celebrated, तो ये आपको 22 अप्रैल को सेलिब्रेट होता है। अब बात करते हैं हम लोग the Mars, मंगल ग्रह के। अब मार्स पे मूव करते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन देखते हैं। मार्स के लिए क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है देखते हैं। कह रहा है the duration of its day and tilt of its axis are almost identical in those of the earth, this is true for. Earth का और मार्स का जो टिल्टिंग है ना, जो टिल्टिंग है अर्थ का और ड्यूरेशन ऑफ डे है, लगभग आप देखो लगभग सेम कह सकते हो अर्थ और मार्स का, ठीक है। अर्थ का मार्स में भी ना आपको एक पतला सा थीन सा एटमॉस्फेयर मिलेगा, मार्स पे भी आपको वोल्केनोज मिलेंगे, कैनन्स मिलेंगे और भी बहुत कुछ मिलते हैं, लेकिन वो सारे डेड मिलते हैं, ठीक है। तो लगभग मैच जो करता है वो आपको मार्स से ही करता है, तो आंसर हमारा डी हो जाएगा। तो ड्यूरेशन ऑफ अर्थ है, अर्थ पे जो डे है उसका है 23 घंटा 56 मिनट 23 सेकेंड, और उसकी जो टिल्ट है ना वो 23 डिग्री 27.5 मिनट है। अगर मार्स की बात कर लें तो नियरली सेम है अर्थ का, 24 our 37 minute और 23 सेकेंड। और मार्स की जो टिल्ट एक्सिस है ना, अपने एक्सिस ऑफ जो टिल्टिंग है वो 25 डिग्री 12 मिनट है। Duration of day and axis of planet कुछ इस तरीके से है। यूरेनस का 17 our 12 minute, tilting है 97 डिग्री 97.77 डिग्री। इसी के साथ नेपच्यून का देखते हैं तो 16 घंटे 6 मिनट उसका ड्यूरेशन ऑफ डे है, टिल्टिंग आपका 28 डिग्री के आसपास है। सैटर्न का 10 our 40 minute का डे है, टिल्टिंग 26 मिनट का 26.73 डिग्री है। तो आप समझ सकते हो मार्स का ऑन एन एवरेज एक्यूरेटली लगभग आसपास में ही है, ठीक है। क्वेश्चन सेकंड क्या कह रहा है? कह रहा था orbit around the sun of the planet Mars takes lesser time than the time taken by the earth. जो ऑर्बिट है सन के अराउंड मार्स का वो कम समय लेता है taken by the earth, earth से। रीजन कह रहा है the diameter of the planet Mars is less than that of the earth. Obviously diameter तो कम है, लेकिन फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। पहला स्टेटमेंट क्या है, जो सन के अराउंड जो ऑर्बिट लेता है ना वो ज़्यादा समय मार्स लेता है एज कंपेयर टू अर्थ, क्योंकि आप खुद देख लो डेज का डिफरेंस आपको खुद पता चल जाएगा, ठीक है। तो आंसर हमारा डी हो जाएगा, A is false but R is true, ठीक है। अब कह रहा है which one of the following condition is most relevant for the presence of life on Mars. Life चाहिए मार्स पे, मिशन ऑन मार्स चलाते हैं नासा, स्पेस एक्स, सारे लोग बहुत पागल है मार्स को लेके, ठीक है। मार्शियन मूवी भी बना दी है, आखिर क्यों? क्योंकि कुछ ना कुछ रिलेवेंसी है अर्थ को और मार्स के लिविंग कंडीशंस में लाइफ के एग्जिस्टेंस पे। किस तरीके से, आखिर ऐसा क्यों समझते हैं? क्योंकि जो मार्स है ना उस पर आपको ice cap and frozen water दिखा है। ये कंडीशन काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट है। शुरुआत में मार्स को ट्रीट किया जाता था अर्थ के इक्विवेलेंट, क्योंकि उसकी एटमॉस्फेरिक कंपोजिशन लगभग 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 मिलती जुलती थी। मार्स के एटमॉस्फेयर की बात करें 95.1% CO2 है, 22.59% नाइट्रोजन है, 1.94% आर्गन है एंड 0.16% ऑक्सीजन है। 210 ppm water है, पार्ट्स पर मिलियन मोल।
मार्स का पोलर आइस कैप्स जो है और फ्रोजन वाटर भी एक सबसे most relevant presence of life है मार्स पे। मतलब ये कंडीशंस एकदम प्रिवेलेंट हैं कि ऐसे कंडीशंस होंगे तो लाइफ एग्जिस्ट कर सकता है। अगर एवरेज टेम्परेचर की बात करें मार्स पे तो -63 डिग्री सेल्सियस है, जो कि क्वाइट सिमिलर है अर्थ के 260 से लेके 310 केल्विन, मतलब 63 डिग्री सेल्सियस है। कह रहा है which one of the following may have alien life because of very conducive environment to life. Conducive environment मतलब ऐसे एनवायरनमेंट जो कंड्यूस कर सके लाइफ में, मतलब वहाँ पे लाइफ का एक एग्जिस्टेंस पॉसिबल हो, तो ये मार्स का है। और एक और आंसर दे रहा है यूरोपा, जुपिटर मून का जुपिटर जो है, मतलब जुपिटर्स का जो मून है यूरोपा, उसके अबाउट में, ठीक है। वैसे एग्जाम में आए सिंगल आंसर करना हो तो मार्स कीजिएगा। यूरोपा जो है एक मून है जुपिटर का। वॉयजर्स मिशन जो था वो लॉन्च किया गया था यूरोप के द्वारा कि आप रिसर्च कीजिए कि लाइफ पॉसिबल है कि नहीं उस पर। यूरोपा एक फ्रोजन एंड कवर्ड है लेयर ऑफ आइस से, उसका जो सरफेस है ना वो फ्रोजन ओशन जैसा अर्थ पे दिखता है ना उस तरीके का दिखता है, ठीक है। अगर हम लोग डेप्थ ऑफ फ्रोजन ओशन की बात करें तो लगभग 50 किलोमीटर की है। अगर ये ट्रू है तो यूरोपा जो है वो भी सोलर सिस्टम में अर्थ के जैसा बिहेव करेगा अगर उतना वाटर अवेलेबल है तो। कह रहा है Phoenix Mars lander landed on surface of the Mars on, कब लॉन्च किया था तो वो क्या 26 मई 2008 को लैंडर ने सरफेस ऑफ मार्स पे अपना कदम रखा था। लेकिन हाँ, ये क्वेश्चन अभी के लिए रेलेवेंट नहीं है तो आप you can skip this question. चलिए अब मूव करते हैं जुपिटर पे, ठीक है। Mercury, Venus, Earth, Mars, Uranus, Neptune, Saturn and Pluto. Pluto को आप एक्सक्लूड कर दो, Pluto now is a dwarf planet, so आप उसको कोई नहीं करते, मतलब कोई ध्यान देने की जरूरत नहीं है। तो साइज ऑफ प्लैनेट में बात करें तो जुपिटर आपको सबसे बड़ा प्लैनेट दिखेगा। इसकी डायमीटर आपको पता है, ज़्यादा इसको मतलब डिजिट वाइज जानने की जरूरत नहीं है, कोई आप एस्ट्रोफिजिक्स नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है the moons of the planet Jupiter were discovered by, किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था? गैलीलियो के द्वारा डिस्कवर किया गया था, ठीक है। Moving to the next question, कह रहा है देखिए जुपिटर जो है ना वो लार्जेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का। चार लार्जेस्ट मून है, लो, यूरोपा, कैलिस्टो, गाइनीमेड, ठीक है। इसको हम लोग गैलीलियन मून्स भी कहते हैं और ये डिस्कवर किया गया था गैलीलियो गैलीली के द्वारा 1610 में। कौन सा ऐसा प्लेनेट है जो लार्जेस्ट है सोलर सिस्टम में? तो बिल्कुल वो जुपिटर है। आप देख सकते हो जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपट्यून, ये जो चार प्लेनेट हो गया, ठीक है, जोवियन प्लैनेट्स। उसके बाद आप अर्थ को ले आओ, मर्क्यूरी हटा दो, मर्क्यूरी सबसे छोटा हो जाएगा, वेनस, अर्थ को यहाँ इंसर्ट कर देना, मार्स। आप सीक्वेंस इस तरीके से याद रख सकते हो। जैसे जितना भी जोवियन प्लैनेट्स है उसको ले आओ, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपट्यून, ये सीक्वेंस तो हमेशा रहता है। फिर एक अर्थ को ले आना, पांचवें नंबर पे अर्थ आता है, ठीक है। उसके बाद क्या करना, पहले क्या करते हो, मर्क्यूरी, मर्क्यूरी याद रखना सबसे छोटा है तो मर्क्यूरी को सबसे लास्ट में ले जाना। फिर मर्क्यूरी के बाद वेनस आता है, वेनस लिख दो, मार्स आता है वो लिख दो, मर्क्यूरी वेनस अर्थ मार्स, तो अर्थ को तो ऊपर ले जा रहे हो पांचवें नंबर पे, तो मार्स हो जाएगा। ये सीक्वेंस याद रखना, ये ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। Which one of the following is the heaviest planet of our solar system? Jupiter is the heaviest planet of our solar system. इसका जो डायमीटर है लगभग आपको 1,42,984 किलोमीटर है, 1.42 लाख किलोमीटर याद रखिएगा। और इसकी जो एवरेज डेंसिटी है 1.32 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। डेंसिटी की बात कर लो, अर्थ की डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, ठीक है। बेसिकली आप इसको जानिएगा कि जुपिटर जो प्लैनेट है ना, वो सोलर सिस्टम में वो अपने एक्सिस पे मैक्सिमम स्पीड से रोटेट करती है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे जुपिटर हो जाएगा। चलिए, कह रहा है among the following which planet takes maximum time for one revolution around the sun, वो है आपको जुपिटर। जितना ज़्यादा डायमीटर उतना टाइम लेगा। अगर जुपिटर जो है वो मैक्सिमम टाइम लेता है 11.86 ईयर लेता है कंप्लीट करने में एक revolution around the sun. Earth को लगती है 365 365.25 डेज, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन में दे रखा है Earth, Jupiter, Mars and Venus. Neptune तो है नहीं, नेपट्यून सबसे ज़्यादा टाइम लेता है, लेकिन अब यहाँ पे जुपिटर हो जाएगा तो जुपिटर 11.86 ईयर लेता है to make a complete revolution around the sun. Neptune सबसे ज़्यादा लेता है, ठीक है। वेनस 224 दिन लेता है, अर्थ 365.25 डेज लेता है on an average, on an approximately. The ring of Jupiter is composed of, ring जो होता है जुपिटर का वो सिलिकेट्स का कंपोजिशन है उसका, ठीक है। जो रिंग है जुपिटर का वो पहले डिस्कवर किया गया था, एक वॉयजर थे, वॉयजर वन स्पेसक्राफ्ट के द्वारा, ठीक है, वॉयजर 1 स्पेसक्राफ्ट के द्वारा ये नेम था उसका 1979 में। ये जो रिंग है इसको जोवियन रिंग्स कहते हैं। जुपिटर रिंग जो है वो बेसिकली सिलिकेट से बना होता है और मोस्टली स्पार्स है, खाली है, एम्प्टी है, पेरेंट भी है, और उसकी जो एग्जिस्टेंस है वो कम दिखती है, ठीक है। Which one of the following planet has the largest number of natural satellite और मून? तो नेचुरल सैटेलाइट सबसे ज़्यादा आपको जुपिटर की है, ठीक है। जुपिटर जो है वो लार्जेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम में, और उसके बाद और second highest number of natural satellite है मून, सैटेलाइट्स है, that is moon है सेकंड लार्जेस्ट, ठीक है। सबसे ज़्यादा अगर हम लोग बात करें, सबसे ज़्यादा तो सैटर्न में है, ठीक है, सबसे ज़्यादा सैटर्न में है। अपडेटेड लिस्ट देखिए, अगर एट प्रेजेंट की बात करें तो सैटर्न में लगभग आपको 146 प्लस या 146 आपको नेचुरल सैटेलाइट्स मून देखने को मिलेंगे। आप एक बार इसको कंफर्म कर लेना रिसेंट के डाटा से, इसमें रिसेंट डाटा अपडेटेड नहीं है, ठीक है। चलिए, तो सैटर्न ज़्यादा हो गया है अभी के कंपैरिजन में, पहले जुपिटर का ज़्यादा कहते थे 79, सैटर्न वैसे भी 82 है, Following planet है the largest number of natural satellite और मून्स कह रहा है। तो देखिए सेकंड हाईएस्ट है अगर देखा जाए तो जुपिटर, ठीक है। अभी प्रेजेंट में 79 मून्स और सैटेलाइट है जुपिटर के, जिसको डिस्कवर किया गया है। जब ये क्वेश्चन पूछा गया था 2009 में, तब के डाटा से ये आंसर दिया गया है। अभी का डाटा अगर देखिएगा तो सैटर्न आप टिक करके आइएगा, ठीक है। अब बात करते हैं सैटर्न की। देखिए 82 नेचुरल सैटेलाइट दिया ना, ये 146 हो गया है, ठीक है। चलिए कह रहा है time Saturn takes to complete one revolution around the sun. एक रिवॉल्यूशन लेने के लिए सैटर्न को सबसे ज़्यादा समय लगता है और वो है आपको, सॉरी नेपट्यून को सबसे ज़्यादा समय लगता है। सैटर्न का जो है वो 29.5 ईयर्स है, तो आप समझ लो नेपट्यून का इससे भी ज़्यादा होगा। अर्थ का कितना लगता है आपको पता है, 365.25 डेज, ठीक है। चलिए, which one of the following planet has the rings around it. Rings जो होता है, रिंग्स इसमें सैटर्न में देखने को मिल जाएगा आपको। मर्क्यूरी, वेनस, अर्थ, मार्स में आपको देखने को रिंग्स नहीं मिलेगा। सैटर्न जो है वो स्पेशली फेमस है अपने पेक्यूलियर फीचर ऑफ रिंग्स के लिए। इसमें 5 ABDE rings होते हैं जो कि आपको अर्थ से दिखते हैं। अगर सैटर्न के कलर की बात करें अर्थ से तो वो येलो दिखता है। सैटर्न के साथ साथ जुपिटर, नेपट्यून में भी रिंग्स होते हैं। After 7 years of its journey, spacecraft Cassini started its revolution in June 2004 around which planet? देखिए 2004 का क्वेश्चन है, लेकिन जान लीजिए सैटर्न के अगेंस्ट ये कैसिनी रिवॉल्यूशन किया था, बस इतना समझ लीजिए, इससे ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। अब जो प्लैनेट सैटर्न है वो क्या है, देखिए सैटर्न जो है is colder than Pluto, तो प्लूटो का तो बात ही हटा दीजिए। नेपट्यून से कूलर है, वार्मर देन नेपट्यून है। देखिए सैटर्न जो है ना वो वार्मर ज़्यादा है एज कम्पेयर टू नेपट्यून से, ठीक है, क्योंकि आप देखिए Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. तो अगर आप इस सीक्वेंस को देखिएगा तो सैटर्न जो होता है वो ज़्यादा नज़दीक आएगा, then उसके बाद नेपट्यून आता है, किससे, तो सन से। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताइए वेनस और मार्स में दोनों में सबसे ज़्यादा गर्म कौन है, वेनस और मार्स में, ठीक है। चलिए, Titan is the largest moon of the which planet? Titan जो है वो सैटर्न का लार्जेस्ट मून है, ठीक है। डायमीटर अगर हम लोग बात करें टाइटन की, हालांकि जानने की जरूरत नहीं है लेकिन फिर भी जान लीजिए, लगभग 5000 किलोमीटर, 5150 किलोमीटर इसकी डायमीटर है। प्रोमिनेंट सैटेलाइट सैटर्न की एटलस है, एपिमेथस है, टेथिस है, लैपेटस है, डियोन, फीबी, फीबी आप अगर फ्रेंड्स देखते हो तो फीबी बुफे है, आपको पता होना चाहिए, हेलेन एंड इसेलेंडस, ये सब आपको देखेगा, ये सब आपको मिलेगा। रेया जो है वो सेकंड लार्जेस्ट सैटेलाइट है सैटर्न का, जिसकी डायमीटर लगभग 1530 किलोमीटर है। अब हम लोग बात करेंगे यूरेनस, नेपट्यून एंड प्लूटो की। प्लूटो अब ड्वार्फ प्लैनेट में आता है तो इसको आप अलग से भी एक्सक्लूड कर सकते हो, बट हाँ ठीक है, यूरेनस, नेपट्यून एंड प्लूटो को हम लोग देखते हैं विद क्वेश्चन। एक रिवॉल्यूशन में सन के अराउंड यूरेनस कितना टाइम लेता है?
देखिए मैंने आपको कहा था ना यूरेनस लेता है 84 साल, 84 साल मतलब अगर आपको सीजनल वेरिएशंस अगर if possible है यूरेनस पे, तो अगर आपको उसको देखना है ना तो आपको 84 साल वेट करना पड़ेगा। हमारे हिंदी पट्टी में अगर यूपी बिहार की बात कर ले तो हमारा लाइफ एक्सपेक्टेंसी, या पूरे इंडिया की भी बात कर ले तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितना है, मुश्किल 70 ईयर्स होगा, ठीक है। अपने तरफ तो और मान लीजिए और कम हो जाएगा, तो वहाँ तो और पॉसिबल नहीं है, तो मतलब आप एक सीजन भी नहीं देख पाओगे। तो बढ़िया है ना, अर्थ पे हो आप और उसको गंदा कर रहे हो, पॉल्यूट कर रहे हो, ठीक है। चलिए, तो यूरेनस की जो रिवॉल्यूशन पीरियड है अराउंड सन वो 83.7 ईयर्स है। एक दिन जो यूरेनस का होता है ना वो 17.2 घंटे का होता है। एयर किसमें लार्जेस्ट है, तो देखिए प्लूटो में लार्जेस्ट होता है। हालांकि आप प्लूटो की बात नहीं करेंगे। देखिए जो जितना दूर है ना सन से उसको उतना टाइम लगेगा उसको रिवॉल्व करने के लिए सन के अराउंड में, ठीक है, क्योंकि देखिए डायमीटर ऑब्वियसली बढ़ते चला जाएगा ना, ठीक है। पेरिहेलियन एपिहेलियन जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा दूर हो जाएगा, डिस्टेंस दूर हो जाएगा, ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, ज़्यादा समय लगेगा उसको अपने पोजीशन में पहुंचने के लिए, रिविजिट करने के लिए, सीजनल वेरिएशंस कम हो जाएगा। तो ईयर किस पे लार्जेस्ट है, प्लूटो पे। ईयर प्लूटो का लार्जेस्ट है, being the farthest among the celestial object from the sun. अभी क्या हो जाएगा, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Neptune का हो जाएगा, ठीक है। Which planet takes the longest period in revolving around the sun, ये आपको प्लूटो है, लेकिन अब आप ये टिक कर सकते हो। देखिए Jupiter 11.86 year, Uranus 83.7 years, Neptune 163.7 year. ये तीनों ध्यान रखिएगा, वैसे ध्यान रखने की जरूरत भी नहीं है, मैंने आपको बता दिया ना कि रेडियाई जितना दूर होगा टाइम उतना टेकन होगा, ठीक है। तो इसको आप एक्सक्लूड कर सकते हो कि ये प्लैनेट से अब इसको एक्सक्लूड कर दिया गया है, इसको अब ड्वार्फ प्लैनेट में काउंट किया जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है according to new definition adopted by the International Astronomical Union IAU, International Astronomical Union, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ इसकी हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है। तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन जो है ना 2006 में उन्होंने जो अडॉप्ट किया, किसको प्लैनेट नहीं मानती है, प्लूटो को नहीं मानती है। 26वां जनरल असेंबली हुआ था इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट का 14 से 25 अगस्त 2006 में, आप 2006 याद रखना काफ़ी है। प्लूटो को रिमूव कर दिया गया उसकी कैटेगरी से, प्लैनेट से। बेसिकली ये असाइंड था, एज इसको असाइन किया गया as a dwarf planet. Which is the smallest planet of the solar system? पहले प्लूटो को मानते थे, पहले प्लूटो को मानो, ठीक है। इसकी लगभग जो डायमीटर थी वो 2370 किलोमीटर थी। अब लेकिन मर्क्यूरी है, मर्क्यूरी जो है अभी के प्रेजेंट में सबसे स्मॉलेस्ट है, इसकी डायमीटर आपको 4879 या फिर 4800 मान लीजिए किलोमीटर है। क्लियर है। The coldest planet in the solar system is Neptune is the coldest planet, क्योंकि ये फारदेस्ट है सन से, सन से फारदेस्ट होगा तो कोल्डेस्ट होगा सोलर सिस्टम में। टेम्परेचर ऑफ नेपट्यून की बात करें तो लगभग 200 डिग्री सेल्सियस, -200 डिग्री सेल्सियस है। और इसकी जो एटमॉस्फेयर है वो आपको बनी हुई है हाइड्रोजन, हीलियम एंड मीथेन से। याद रखिएगा हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। Which of the following planet The farthest planet of the solar system, कौन है फारदेस्ट प्लेनेट? ठीक है, कुछ टाइम नेपट्यून एंड समटाइम्स प्लूटो, तो प्लूटो तो प्लेनेट नहीं है तो नेपट्यून हो जाएगा हमारा फारदेस्ट। ये देखिए 2002 में पूछा, फिर 2005 में पूछा, जो PYQ देखते हैं उनके लिए तो आसान हो गया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है कि चलो प्लूटो जो है वो फारदेस्ट प्लेनेट है, now it is not a planet. इसका जो ऑर्बिटल पाथ है ना वो एक्सेसिवली एलिप्टिकल है और क्रॉस करता है अदर प्लैनेट्स के ऑर्बिट्स के पाथ को, resulting the period starting from 1979 for 20 years Pluto is not the farthest planet. Which planet is farthest planet? देखिए क्या होता है ना, मान लो ये सन है, ठीक है, अब ये मान लो ये Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter कभी कभी क्रॉस कर जाता है। तो मान लो ये जो रीजन हुआ, एक मिनट, हाँ मान लो ये जो क्रॉसिंग पॉइंट हुआ, यहाँ तक तो वो प्लेनेट जो था, ये जो प्लेनेट रोटेट हो रहा था, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, वो तो सबसे ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर रहा है, लेकिन इस पॉइंट से अगर इस पॉइंट तक देखें तो मैक्सिमम टाइम वो अंदर हो गया, तो यहाँ पे तो जो ये वाला जो लाइन है वो बाहर हो गया, मतलब इस पर जो प्लेनेट रिवॉल्व करेगी वो ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगी, तो इस समय के लिए ये पीछे चली जाएगी। तो यही कंडीशन यहाँ कह रहा है कि कुछ समय के लिए कहाँ कौन हो जाती है, तो नेपट्यून हो जाता है। नेपट्यून जो है वो आपको ज़्यादा फारदेस्ट हो जाती है सन से, ठीक है। अभी तो कंप्लीट नेपट्यून है। निक्स एंड हाइड्रा जो है वो मून है किसका, तो ये आपको प्लूटो का मून है। प्लूटो जो एक ड्वार्फ प्लेनेट है हमारे सोलर सिस्टम का, इसकी 5 सैटेलाइट्स में है, natural satellite, so moon. According to the distance from the Pluto, inner और आउटर साइड की बात करें तो चैरोन है, स्टाइक्स है, निक्स है, कर्बियोरस एंड हाइड्रा है। देखिए अब मैं ये नहीं कहूँगा कि आप इसके चारों के लोकेशंस को याद कीजिए, मैं अभी भी कह रहा हूँ कि आप एस्ट्रोफिजिक्स वाले एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हो, ठीक है, फिर भी आपको जानना चाहिए। लगभग 79 नोन सैटेलाइट्स हैं जुपिटर के अभी तक, इससे ज़्यादा भी होंगे इस बुक के अकॉर्डिंग, जो बुक तो 2021 का है, तो आप एक बार अपने गूगल कर लेना, क्योंकि देखो ये हाईली हाईली डायनेमिक डाटा है, कभी कभी चेंज होते रहता है, तो आप चेक कर लेना इसको। अब बात करते हैं हमारे चंदा मामा की, the moon की, ठीक है, मून की बात समझ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है इंसान ने सबसे पहले लैंड कब किया था मून पे? 1969 में किया था। हालांकि ये अभी भी कंट्रोवर्शियल है, बहुत सारी थ्योरीज उठती है, लेकिन फिर भी हमें जानना है 1969 पे 20 जुलाई 1969 को पहली बार मैन लैंड किए थे मून पे। 3 एस्ट्रोनॉट थे जिनको अपोलो 11 मिशन पे भेजा गया था मून पे, Neil Armstrong, Michael Collins and Buzz Aldrin. ये तीनों थे, नील आर्मस्ट्रॉन्ग, माइकल कॉलिंस और बज एल्ड्रिन। इन तीनों एस्ट्रोनॉट में सिर्फ नील आर्मस्ट्रॉन्ग एंड एडविन जो थे, एडविन एल्ड्रिन, उन्होंने सरफेस ऑफ the moon पे वॉक किया था। 16 जुलाई 1969 को उन्होंने इस सर्वे को, इस प्रोसेस को इनिशिएट किया था। अपोलो 11 लैंड किया था सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी, आपको पता होगा highest point on the moon को, मून 20 जुलाई 1969 को। 21 जुलाई 1969 को बेसिकली वो रिटर्न जर्नी ये जो सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी है ना, वो आपको डार्क साइड है मून का, ठीक है। जो हाईएस्ट पॉइंट है मून का ना, वो है लेवनीज, ठीक है। तो बेसिकली तो ये जर्नी के बारे में हम लोगों ने समझ लिया। चलिए, कह रहा था sea of tranquillity lies on, किस पे लाई करता है? तो मून पे लाई करता है। तो एक ब्लैक पैच है मून पे जो कि अर्थ से दिखता है लूनर मेयर वाले रीजन में, और the sea of tranquillity इसको कहते हैं या लूनर मेयर भी कहते हैं, जो कि ये जो लार्ज एरिया है ये आपको मून एंड स्पेसक्राफ्ट जहाँ पे अपोलो 11 लैंड किया था 1969 में, उस वो एरिया भी नोटिफाइड है वही उसी के नेम से, मतलब वही है वहाँ पे। नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो थे वो पहले पर्सन थे जो टच किए थे सरफेस ऑफ the moon को, उसके बाद एडविन एल्ड्रिन ने उनको फॉलो किया था। हालांकि कंट्रोवर्शियल है, बहुत लोग इसको नहीं मानते, बहुत लोग इस पर बहुत सारी बात कहते हैं, बहुत बहुत लोग बहुत सारे कॉन्स्पिरेसी थ्योरी देते हैं, कभी गूगल करके देख लेना, आपको पता चलेगा, ठीक है। चलिए, हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the same face of the moon always faces the earth. The moon completes one rotation around its own axis in 23 and half days, which is about the same time that it takes to orbit the earth. देखिए 23 एंड हाफ नहीं है, ठीक है, और मून जो है वो ऑलवेज आपको फेस करता है, अर्थ को सेम एक्सिस पे फेस करता है, पैरेललिज्म एक कंसेप्ट है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो आंसर तो हमारा सी हो जाएगा, A is true but R is false. देखिए जो ऑर्बिट ऑफ मून है ना, अर्थ का मून अराउंड the earth जो है वो एलिप्टिकल है और टिल्टेड है, सो आप मून का सिर्फ 59% ही हमेशा देख पाते हो, ठीक है। मून को लगभग लगता है 27 दिन 7 hour 43 minute, 27 days 7 hour 43 minute कि वो रोटेट करे अपने एक्सिस पे, और यही टाइम है जब एक रिवॉल्यूशन मून का अर्थ के अराउंड लगाने का लगता है। तो आप सोचो रोटेशन भी सेम लग रहा है, रिवॉल्यूशन भी सेम लग रहा है, तो पैरेललिज्म आ जाएगा, तो हम लोग हमेशा सेम फेस देखेंगे मून का, ठीक है। चलिए, कह रहा है only one side of the moon surface is visible from the earth, absolutely correct, 59% जो दिखता है। The period of rotation of the moon on its axis is equal to the period of revolution around the sun, around the earth. अपने एक्सिस पे जितना दिन लगता है उसको रोटेट करने में, उतना ही उसको रिवॉल्व करने में समय लगता है अर्थ के अराउंड, तो सेम टाइम लग रहा है, तो दोनों अगर रिलेटिव देखा है तो रिलेटिवली दोनों स्टैटिक लगेंगे एक दूसरे को, मतलब इस कॉन्टेक्स्ट में कि रिवॉल्यूशन एंड रोटेशन के कॉन्टेक्स्ट में तो सेम ही हो जाता है। तो absolutely statement and reason is also correct, और reason is also explaining the assertion, so answer A will be the correct answer. कह रहा हूँ the surface of the moon two persons can not listen to each other, एक दूसरे को नहीं सुन सकते हैं। क्यों नहीं सुन सकते हैं? क्योंकि वहाँ पे एटमॉस्फेयर नहीं है, there is no atmosphere on the moon, so answer B will be the correct answer.
साउंड को एक मटेरियल मीडियम चाहिए तो आपको पता ही होना चाहिए। जैसे स्टील में मैक्सिमम स्पीड से आती है, without material medium we can not heard anything. Material medium चाहिए प्रोपगेशन के लिए, साउंड के प्रोपगेशन के लिए। When does a lunar eclipse takes place? एक लूनर एक्लिप्स कब होता है? लूनर एक्लिप्स की बात कर ले, जब अर्थ आ जाता है सन और मून के बीच में। सन हो गया, ये मून हो गया, ये सन हो गया, ये मून हो गया, और इसके बीच में आ गया अर्थ, तो ये हो गया आपको ल्यूनर एक्लिप्स। इस तरह से सोलर एक्लिप्स की बात करेंगे तो इस मून को उठा के यहाँ पे ला दीजिएगा, ठीक है। When the earth comes between the moon and the sun, तो उसको हम लोग कहते हैं मून यहाँ पे क्या होगा, डार्क हो जाता है, क्योंकि जो लाइट आते रहती है सन से वो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाती है अर्थ के द्वारा, तो उसको लूनर एक्लिप्स कहते हैं। एक्लिप्स किस पे आया? अंधेरा किस पे हुआ, अंधकार किस पे हुआ? मून पे हुआ, इसलिए कहते हैं लूनर एक्लिप्स। और इसकी लेंथ डिपेंड करती है relative position of the moon and its orbital path. और lunar eclipse full moon day पे ही आती है, जिस दिन मून फुल होगा। Lunar eclipse is caused when earth comes between the sun and moon. In which situation lunar eclipse occur? Full moon के दिन आती है। The main condition responsible for greater brightness of the moon on the full moon day, 22 दिसंबर 99 को पूछा है कि जब फुल मून डे था तो ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा होता है, ऐसा क्यों था? तो जो मेन रीज़न रिस्पॉन्सिबल था उस दिन ग्रेटर ब्राइटनेस के लिए मून का, वो आपको पेरिजी था। पेरिजी ये क्लोजेस्ट पॉइंट है अर्थ के, ठीक है। When the moon size is half of the full moon, the angle between the sun and the moon and the sun, the earth and the moon, जब कह रहा है मून का साइज हाफ हो जाए फुल मून के, तो एंगल कितना होगा सन एंड अर्थ के बीच में, ठीक है। तो देखिए बेसिकली क्या होता है, हाँ, तो उसका एंगल होता है 90 डिग्री, ये समझ लेते हैं और इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए जब भी मून का साइज हाफ हो जाए ना फुल मून से, तो एंगल हमेशा सन और अर्थ के बीच में 90 डिग्री बनाएगा, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा आपको टेक्निकलिटी में जाने की जरूरत नहीं है, आपको इक्वेशन डिराइव करने की भी जरूरत नहीं है, बस समझ लेना है इस चीज़ को। चूज़ the odd one, इसमें से ऑड चूज़ करना है। Mars, Mercury, Earth and moon. देखिए मार्स, मर्क्यूरी एंड अर्थ जो है ये थ्री अपने प्लैनेट के आते हैं प्लैनेट के अंदर। मून जो है वो एक सैटेलाइट है, नेचुरल सैटेलाइट, तो आंसर हमारा सी हो जाएगा। Which of the following is not a planet, इसमें से प्लैनेट कौन नहीं है, तो मून नहीं है। मैच करना है करेक्ट लिस्ट को। प्लैनेट इसमें से कौन है, सैटेलाइट कौन है, कॉमेट कौन है, आर्टिफिशियल सैटेलाइट स्पेसक्राफ्ट कौन है। तो देखिए प्लैनेट कौन है, यूरेनस है प्लैनेट। सैटेलाइट कौन है, मून है। तो ए का 2 बी का 1, ए का 2 बी का 1 हमारा आंसर ये हो सकता है, ए का 2 बी का 1 हमारा आंसर ये हो सकता है, ठीक है। अब देखिए कॉमेट क्या है, कॉमेट हो जाएगा हैली कॉमेट, आपने नाम तो सुन ही रखे होंगे, हैली कॉमेट। आर्टिफिशियल स्पेसक्राफ्ट कौन है, मेरिनर जो है वो आर्टिफिशियल स्पेसक्राफ्ट है, तो सी का 4 हो गया, डी का 3 हो गया, आंसर हमारा ए हो जाएगा।
एक कहता है ब्लू मून एक फिनोमिना होता है, कब होता है ये? बेसिकली क्या होता है, दो फुल मून डे एक ही मंथ में आ जाए तो उस फिनोमिना को कहते हैं ब्लू मून। जब दो full moon day moons occur हो जाते हैं एक ही मंथ में तो उसको कहते हैं ब्लू मून, ठीक है। एक ब्लू मून जो होता है उसमें क्या होता है कि फुल मून आपको अपीयरेंस होगा, और इसमें क्या होता है एक ही मंथ में आपको दो बार देखने को मिल जाएगा ये, ठीक है। कह रहा है when any object is taken from earth to the moon, आप अर्थ पे ले जाते हो तो क्या होगा? देखिए अर्थ की ग्रेविटेशनल पुल कितना है, 1/6 है, तो आपको उसकी वेट डिक्रीज हो जाएगी ना, बिल्कुल हो जाएगी, क्योंकि मास वेट क्या होता है, मास इंटू ग्रेविटी, ग्रेविटी कम हो जाएगी, बाई 6 हो जाएगी। जो आपको अर्थ पे दिखेगी mg, वो mg by 6 दिखेगी, मतलब वेट ऑन मून हो जाएगा। वेट ऑन मून की बात कर ले तो क्या हो जाएगा, mg, g हो जाता है 6। वेट ऑन अर्थ की बात कर ले तो mg by 1 हो जाएगा, कि ग्रेविटेशनल पुल तो g है। अब weight of moon by weight of earth की बात कर ले तो 1/6 बाई 1 हो जाएगा, तो वेट ऑफ मून जो हो जाएगा 1/6 वेट ऑफ अर्थ हो जाएगा। तो बिल्कुल वेट तो कम हो जाएगी ना, समझना नहीं है उतना, बस इतना समझ लीजिए 1/6 हो जाता है। The distance of moon from the earth is, जो डिस्टेंस है मून का अर्थ से वो कितना है, वो आपको है, ये आपको स्टैटिक फैक्ट है, याद करना पड़ेगा, 364,000 किलोमीटर, 364,000 किलोमीटर है, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं, एक कंट्री है जिन्होंने Selenological and engineering explorer, Selena मतलब मून से रिलेटेड ही टर्म है, याद रखिएगा। In the orbit of moon become the first country in Asia. जो सेलेने जो एरिया है, जो अब सेलेने जो उनकी वो है एक्सप्लोरर है, सेलेनोलॉजिकल एंड इंजीनियरिंग एक्सप्लोरर, वो अर्थ के मून के ऑर्बिट में गई है। पहली कंट्री कौन है एशिया की जिन्होंने ये भेजा है, तो वो कौन कंट्री है, वो जापान है। सेलेने जिसको कागुया भी कहते हैं, एक ऑर्बिटर स्पेसक्राफ्ट है जो कि जापान के द्वारा भेजा गया मून पे 14 सितंबर 2007 को। बेसिकली ये रिवॉल्व होती है मून में रिवॉल्व हुई मून के अराउंड में 1 ईयर 8 मंथ सक्सेसफुली, उसके बाद ये सरफेस ऑफ मून पे फॉल कर गई, ठीक है। फिर हम लोग पढ़ते हैं एस्टेरॉइड बेल्ट के बारे में, एस्टेरॉइड के बारे में आप देख सकते हो सन, अर्थ, मार्स, एस्टेरॉइड बेल्ट ये हुआ, डस्ट एंड पार्टिकल्स, फिर जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपट्यून, ठीक है। अब terrestrial planets and Jovian planet के बीच में एक पट्टी सा दिखेगा आपको, एस्टेरॉइड बेल्ट दिखता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है the group of small pieces of rock revolving around the sun between the orbit and Mars and Jupiter is called. तो कुछ पीसेस ऑफ रॉक्स होते हैं जो रिवॉल्व करते हैं सन और orbit of Mars and Jupiter के बीच में, बीच वाली पट्टी जो होती है वो एस्टेरॉइड्स होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है <clears throat> consider the following statement, which of the following statements are correct? Asteroids are rocky debris of varying size and orbiting around the sun, orbiting the sun, absolutely correct. Most of the asteroids are small but some have diameter of large as 100,000 kilometer.
तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। The orbit of asteroids lies between the orbits of Jupiter and Saturn, ये रॉन्ग है, ठीक है। तो हमारा 1 and 2 हो जाएगा, आंसर सी हो जाएगा। कह रहा है asteroids are small celestial bodies in the solar system which are found between the planets. किसके किसके बीच में? तो मार्स एंड जुपिटर के बीच में। वो कहा था ना, मतलब टेरेस्ट्रियल और जोवियल प्लैनेट के बीच में एक पट्टी दिखेगी आपको, जिसमें आपको स्टोन्स दिखेंगे, थोड़े थोड़े से डस्ट दिखेंगे, बहुत सारे पार्टिकल्स दिखेंगे, बड़े बड़े छोटे छोटे पार्टिकल्स दिखते हैं, ठीक है। चलिए, कह रहा है what is the difference between asteroids and comets. Asteroids and comets के बीच में क्या डिफरेंस है, कॉमेट्स और एस्टेरॉइड के बीच में क्या डिफरेंस है, ये बताना है आपको। तो बेसिकली एस्टेरॉइड्स जो होता है वो आपको स्मॉलर रॉकी प्लैनेटॉइड्स होता है, जबकि कॉमेट जो है वो फ्रोजन गैस से बना बना होता है, रॉकी एंड मेटालिक मटेरियल से बाइंडेड होते हैं। Absolutely correct statement. जो कॉमेट्स होता है वो आपको फ्रोजन गैस है जिसमें कुछ कुछ मेटालिक मटेरियल्स भी बाइंडेड होते हैं एक साथ। एस्टेरॉइड जो होते हैं वो छोटे छोटे रॉकी प्लैनेटॉइड्स हैं, प्लैनेट्स के बीच में घूमने वाले छोटे छोटे स्टोन्स और वो हो गए, कभी कभी बड़ा भी होता है लेकिन छोटे छोटे ज़्यादा होते हैं। Asteroids are found mostly between the orbits of Jupiter and Mars, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। While comets are found mostly between the Venus and Mercury. जो कॉमेट्स होते हैं वो सिर्फ वेनस और मर्क्यूरी के बीच में पाए जाते हैं, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, ठीक है, क्योंकि ये वैलिडेट नहीं कर रहा है इस पॉइंट को कि वो मर्क्यूरी और वेनस के बीच में होता है। देखिए बेसिकली एस्टेरॉइड की बात कर ले तो आपको मेटल्स एंड रॉकी मटेरियल से बने होते हैं। कॉमेट्स जो होते हैं वो ice, dust and rocky material से बने होते हैं। एस्टेरॉइड जो होता है वो आपको सन के क्लोजर मिलेंगे। कॉमेट्स मिलते हैं फारदेस्ट फ्रॉम the सन और क्यूपियर बेल्ट कहते हैं, क्यूपियर बेल्ट में मिलेंगे आपको। एस्टेरॉइड जो कॉमेट्स होता है वो क्यूपियर बेल्ट में मिलेंगे, जो बहुत दूर होता है सन से, ठीक है, या फिर ओट क्लाउड्स में मिलेंगे। कॉमेट्स जो होता है उसके टेल्स होते हैं और बेसिकली ये टेल जो होगा, टेल वो हमेशा सन को फेस करेगा, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो थर्ड क्या कह रहा है, comet shows a perceptible glowing tail, बिल्कुल, while asteroid do not, absolutely correct. 1 and 3 correct हो जाएगा, आंसर हमारा हो जाएगा बी। चलिए कॉमेट्स एंड मेट्रॉइड्स देख लेते हैं, लास्ट चैप्टर है इसका। देखिए कह रहा है the tail of comet is directly away from the sun because ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ऐसा इसलिए होता है ना कि जो रेडिएशन इमिट किया जाता है ना सन के द्वारा, वो एक रेडियल प्रेशर एक्सर्ट करता है कॉमेट पे, जिसकी वजह से क्या होता है, टेल जो होता है वो अवे फ्रॉम the सन हो जाता है। टेल जो होता है वो अवे फ्रॉम the सन हो जाता है। मैंने शायद यहाँ पे उल्टा बता दिया, टेल जो होगा वो अवे फ्रॉम the सन हो जाएगा, हेड जो होगा वो टुवर्ड्स the सन हो जाएगा। हमारा आंसर सी हो जाएगा। एक होता है हेल बॉप, ये किस चीज़ का नाम है? ये आपको कॉमेट है। हेल बॉप जो है एक लॉन्ग पीरियड कॉमेट है, जिसको डिस्कवर किया गया था 1995 में।
अभी के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी जान लीजिए। ये एक shiny near the orbit Jupiter round 23 जुलाई 1905 को इसको देखा गया था। जो कॉमेट है वो डिस्कवर किया गया था एलन हेल के द्वारा, न्यू मैक्सिको के हैं, एंड थॉमस बॉब के द्वारा जो एरिजोना के हैं, इसलिए इनका नाम एलन बॉब या फिर हेल बॉब रख दिया गया। तो बेसिकली इनका नाम, जो कॉमेट है वो लगभग 1000 टाइम्स ब्राइटर है हैली कॉमेट के, ठीक है। कह रहा है with which planet comet Shoemaker Levy collide, कौन से प्लेनेट के साथ जो कॉमेट है शोमेकर लेवी वो कोलाइड किया था, वो बेसिकली किया था जुपिटर के साथ, ठीक है। चलिए, मेट्रॉर is a, meteor क्या है? एक पीस ऑफ मैटर है which has entered the earth atmosphere from the outer surface, ठीक है। मेट्रॉइड्स और मेट्रोड में यही अंतर है, मेट्रोड इंटर कर जाता है अर्थ के एटमॉस्फेयर में आउटर स्पेस से। मेट्रोड क्या है? एक ब्राइट स्ट्रिक है लाइट का स्काई में, और ये एक तरीके से इसको आप शूटिंग स्टार भी कहते हो या फॉलिंग स्टार कहते हो, लेकिन एक्चुअली में ये स्टार नहीं है, लेकिन small pieces of rocks and minerals है जो कि हाई फ्रिक्शन की वजह से ग्लो करने लगता है। और अर्थ के एटमॉस्फेयर में जब इंटर करता है इसकी इतनी ज़्यादा वेलोसिटी हाई होती है कि ये बर्न कर जाता है, और इसी बर्न की वजह से, इसी हीट की वजह से, एयर फ्रिक्शन की वजह से हीट होता है, ये आपको उस तरीके का दिखता है। मोस्ट ऑफ the meteor जो है वो राख बन जाते हैं, वो अर्थ के एटमॉस्फेयर तक रीच नहीं कर पाते हैं, अर्थ के सरफेस तक रीच नहीं कर पाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट सेगमेंट हम लोग अर्थ को पढ़ेंगे, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड एंड सारे चीज़ों को।